थ्री आज के लेक्चर का आगाज करते हैं। लेक्चर हमारा 33 और चैप्टर 16 हमने स्टार्ट किया हुआ है। आज के लेक्चर में जो कंसेप्ट हम कवर करने जा रहे हैं वो डायरेक्टर्स रिपोर्ट है। बेसिकली डायरेक्टर्स रिपोर्ट को हम कवर करेंगे। फिर इसके बाद चूंकि हमारे लेक्चर में थोड़ा सा टाइम बच जाएगा तो हम, अ, नेक्स्ट जो पार्ट है हमारे इस चैप्टर का last, investment in associated company, इसको हम डिस्कस करेंगे। इसमें सिर्फ डेफिनेशंस हम देखेंगे क्या है, अ, कोई टेक्निकल डिस्कशन नहीं होगी इस वाले कंसेप्ट में। तो स्टार्ट करते हैं डायरेक्टर्स रिपोर्ट से। डायरेक्टर्स रिपोर्ट क्या है? इससे पहले प्रीवियस, इसी चैप्टर के प्रीवियस लेक्चर्स में आपने ये सीख लिया होगा कि डायरेक्टर्स रिपोर्ट फाइनेंशियल स्टेटमेंट के साथ सबमिट करवाई जाती है। कुछ कंपनीज के लिए रिक्वायर्ड है, बाकी कंपनीज के लिए रिक्वायर्ड नहीं है। इसमें डायरेक्टर कुछ ऐसी इंफॉर्मेशन, अ, लिखते हैं, अ, जो कि हो सकता है फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में डिस्कस ना होती हो, या कुछ ऐसी इंफॉर्मेशन जो उनके ख्याल में शेयर होल्डर्स तक, अ, पहुंचाना, बताना जरूरी है, जो उनकी परफॉर्मेंस को इंडिकेट कर रही होगी। और इसमें समटाइम कुछ मुल्क के जो इकोनॉमिक कंडीशंस होती हैं जो कंपनी की परफॉर्मेंस को अफेक्ट कर रही होती है, उनका भी जिक्र किया जाता है क्योंकि वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट में मेंशन नहीं होती। कुछ, अ, फ्यूचर के प्रॉस्पेक्ट्स के बारे में समटाइम, कुछ पास्ट प्लान या प्रोजेक्ट्स जो है वो क्यों कंप्लीट नहीं हो पाए, उनमें क्या कमी बेशी लगी वगैरह वगैरह, इस तरह की जनरल डिस्कशन होती है डायरेक्टर्स रिपोर्ट में। तो कुछ कंपनीज के लिए रिक्वायर्ड है, बाकी कंपनीज के लिए रिक्वायर्ड नहीं है कि उन्होंने अपनी फाइनेंशियल स्टेटमेंट के साथ डायरेक्टर्स रिपोर्ट भी अटैच करके शेयर होल्डर्स को सेंड करनी है। तो आज हम उसी डायरेक्टर्स रिपोर्ट के बारे में डिस्कशन करेंगे। आज का जो हमारा मेजर, अ, होगा पोर्शन लेक्चर का, डायरेक्टर्स रिपोर्ट के गिर्द घूमेगा। सबसे पहले वो हमें ये बता रहा है कि किन कंपनीज के लिए डायरेक्टर्स रिपोर्ट प्रिपेयर करना रिक्वायर्ड है। तीन तरह की कंपनीज याद रखिए, हर पब्लिक कंपनी, दूसरा ऐसी private company which is subsidiary of public company, तीसरा ऐसी private company with paid up capital of 3 million or more. इन तीन तरह की कंपनीज के लिए अपनी फाइनेंशियल स्टेटमेंट के साथ डायरेक्टर्स रिपोर्ट अटैच करना लाजमी है। बाकी की जो कंपनीज रह जाती है, यानी ऐसी प्राइवेट कंपनी जो किसी पब्लिक कंपनी की सब्सिडरी नहीं, उसका पेड अप कैपिटल भी 3 मिलियन से कम है, उसके लिए डायरेक्टर्स रिपोर्ट अटैच करना जरूरी नहीं है फाइनेंशियल स्टेटमेंट के साथ। पहली चीज ये हमने सीखी, किन कंपनीज के लिए डायरेक्टर रिपोर्ट प्रिपेयर करना और अटैच करना रिक्वायर्ड है। दूसरी चीज, डायरेक्टर्स रिपोर्ट में क्या-क्या चीजें लिखी होंगी, कंटेंट्स ऑफ डायरेक्टर्स रिपोर्ट क्या है। अच्छा, यहां पे एक चीज ध्यान में रख लीजिए, ये प्रोबेबली, अ, हमारे पूरे कंपनी लॉ में से वाहिद लर्निंग ऑब्जेक्टिव है जो सारे का सारा रट्टे पे बेस कर रहा है। इसमें समझाने वाली चीज इन कंटेंट्स में कोई समझाने वाली चीज इतनी ज्यादा नहीं है। इसमें कुछ टॉपिक्स आपने ऑलरेडी पढ़े हुए हैं, वो आपको पढ़ते ही समझ आ जाएगी, और कुछ टॉपिक्स ऐसे हैं जो आपने नहीं पढ़े क्योंकि हमारे सिलेबस में नहीं है, वो आप 10 दफा भी पढ़ लेंगे ना, वो आपको समझ नहीं आएगी। क्यों? क्योंकि उनके बारे में हमने पढ़े नहीं, हमारे सिलेबस में नहीं है। तो जब आप कंटेंट्स ऑफ डायरेक्टर्स रिपोर्ट पढ़ेंगे ना, कंटेंट्स का मतलब क्या है? कंटेंट्स का मतलब यह डायरेक्टर्स रिपोर्ट में किन किन चीजों का जिक्र होता है। कंटेंट्स ऑफ डायरेक्टर्स रिपोर्ट का मतलब डायरेक्टर्स रिपोर्ट में किन किन चीजों का जिक्र होता है। तो कुछ कंटेंट्स आपको पढ़ते ही समझ आ जाएंगे और कुछ हजार दफा भी पढ़ लेंगे समझ कोई नहीं आने, क्योंकि वो हमारे सिलेबस में ही नहीं है, उनको अभी हमने पढ़ा ही नहीं है, वो सीफैप लेवल पे जाके पढ़ेंगे। तो इसीलिए सिर्फ इस, इस एरिया से रिलेटेड आपको कह रहा हूं, इस लर्निंग ऑब्जेक्टिव में डायरेक्टर्स रिपोर्ट वाले में आपने रटा लगाना सिर्फ।
ठीक है। अब रटा लेकिन किस तरीके से लगाना है वो भी मैं आपको बता रहा हूं, क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन किस तरीके से पूछेगा वो मैं आपको डिस्कस कर दूं और उसके बाद फिर आप उस तरीके से रटा लगाइएगा। लेकिन पहले मैं आपके साथ ये मैटर्स डिस्कस कर लूं ताकि इनमें से जो जो हमने पढ़े हैं और हमें समझ आ जाए उसको तो हम समझ लें ना, कंसेप्चुअली जितना को समझ सकते हैं, बाकी जो मैटर्स रह जाएंगे वो आपने ये याद करने, रटा लगाने। मेरी कोशिश होगी हत्तुल इम्कान टाइम ज़ाया किए बगैर ब्रीफली अगर कोई नई चीज़ है ना ब्रीफली उसको भी मैं आपके साथ शेयर कर दूं। सबसे पहले चीज़ में रखिएगा और सबसे अहम, सबसे पहले और सबसे अहम concept exam point of view से सबसे अहम कंसेप्ट बता रहा हूं। Contents of directors report depend करते हैं टाइप ऑफ कंपनी पे, लिख ले चाहे इसके साथ, depend on type of company. इसका क्या मतलब है डिपेंड? इसका मतलब यह है कुछ कंटेंट्स ऐसे हैं जो हर तरह की कंपनी की डायरेक्टर रिपोर्ट में आएंगे, चाहे पब्लिक हो चाहे प्राइवेट हो। हाँ, लेकिन याद रखिए इसमें ये शामिल नहीं, इनके अलावा शामिल नहीं है। मतलब इन कंपनीज में जिस कंपनी के लिए डायरेक्टर्स रिपोर्ट प्रिपेयर करना ही रिक्वायर्ड नहीं है, जाहिर है वो इसमें नहीं आएगी। एफ आर एवरी कंपनी में वो कंपनी नहीं आएगी जिसके लिए डायरेक्टर रिपोर्ट प्रिपेयर करना ही रिक्वायर्ड नहीं। बाकी जिनके लिए डायरेक्टर रिपोर्ट प्रिपेयर करना रिक्वायर्ड है, यानी जो पब्लिक कंपनी है ऐसी प्राइवेट कंपनी पब्लिक की सब्सिडरी है, उसका थ्री मिलियन से ज्यादा कैपिटल है, पेड अप कैपिटल, तो हाँ, कुछ कंटेंट्स ऐसे हैं डायरेक्टर रिपोर्ट के हर कंपनी की डायरेक्टर रिपोर्ट में आएंगे, चाहे पब्लिक है चाहे प्राइवेट है, चाहे लिस्टेड है चाहे अनलिस्टेड है। कुछ कंटेंट्स ऐसे हैं जो सिर्फ उस कंपनी की डायरेक्टर्स रिपोर्ट में आएंगे जो पब्लिक है, या है तो प्राइवेट लेकिन पब्लिक कंपनी की सब्सिडरी है। ठीक है, ये हर कंपनी के केस में आएंगे, ये वाले एलिमेंट्स आएंगे पब्लिक कंपनी के केस में सिर्फ, या ऐसी प्राइवेट कंपनी जो पब्लिक कंपनी की सब्सिडरी है। यहां तक बात समझ। अब सुनिए एक स्टूडेंट फेल कैसे हुआ। एग्जाम में क्वेश्चन आया, एबीसी एक लिमिटेड एक पब्लिक कंपनी है, बताइए इसकी डायरेक्टर्स रिपोर्ट में कौन कौन से कंटेंट्स आएंगे। स्टूडेंट ने ये सारे कंटेंट्स लिख दिए और फेल हो गया। बताइए क्यों फेल हुआ? इसलिए कि ये सारे कंटेंट्स तो चले आने थे, आने थे क्योंकि पब्लिक कंपनी है, लेकिन ये भूल गया ये एडिशनल कंटेंट्स हैं। अब भाई ये भी तो आने थे, ये नहीं लिखे। क्या ये वाले कंटेंट्स पब्लिक कंपनी की डायरेक्टर्स बोर्ड में नहीं आने? ये वाले आने हैं, ये हर एवरी कंपनी लिखा तो हुआ है। तो उसका मतलब है पब्लिक कंपनी अगर तो कोई प्राइवेट कंपनी है जो पब्लिक कंपनी की सब्सिडरी भी नहीं है, उसकी डायरेक्टर्स रिपोर्ट में सिर्फ ये वाले एलिमेंट्स आएंगे। अगर कोई पब्लिक कंपनी है उसकी डायरेक्टर रिपोर्ट में ये भी आएंगे प्लस ये भी आएंगे। और अगर कोई लिस्टेड कंपनी है Listed company, additional for listed company. Listed company की डायरेक्टर्स रिपोर्ट में ये वाले एलिमेंट भी आएंगे, ये वाले एलिमेंट। अब मुझे बताइए, एग्जाम में क्वेश्चन आएगा जिसमें उसने लिखा होगा लिस्टेड कंपनी की डायरेक्टर रिपोर्ट में कौन-कौन से एलिमेंट्स आएंगे, और एक स्टूडेंट लिखेगा सिर्फ ये वाले एलिमेंट, क्योंकि लिस्टेड कंपनी का लिख दिया, और वो फेल हो जाएगा। बताइए क्यों फेल होगा, क्यों फेल होगा? इसलिए कि लिस्टेड कंपनी है, ये तो आने ही आने हैं, लेकिन भाई भूल गए लिखा हुआ है ये एडिशनल है फॉर लिस्टेड कंपनी। इसका मतलब है लिस्टेड कंपनी के डायरेक्टर रिपोर्ट में ये तो आने ही आने हैं, इसके साथ ये भी आने हैं, और ये तो आने ही आने हैं, इसके साथ ये भी आने हैं। तो एग्जाम में क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट को आंखें खोल के पढ़ लीजिएगा और डिसाइड कर लीजिएगा कि क्या पूछ रहा है, मैंने क्या लिखना है। रिक्वायरमेंट समझ ना ना आए तो सारा याद किया हुआ जीरो हो जाता है। एग्जाम में किसी क्वेश्चन की अगर रिक्वायरमेंट समझना है ना, ये जनरल रूल है हर पेपर में, अगर जीरो हो जाता है। एग्जाम में किसी क्वेश्चन की अगर रिक्वायरमेंट समझना है ना, ये जनरल रूल है हर पेपर में, अगर रिक्वायरमेंट समझ नहीं आई ना तो जितनी मर्जी मेहनत की है वो जीरो हो जाती है। तो रिक्वायरमेंट को खास तौर पे पढ़ लीजिएगा, समझ लीजिएगा, उसके हिसाब से भी डिसाइड कीजिएगा कौन से टाइप ऑफ कंपनी का पूछ रहा है। अब जरा स्टडी करते हैं कंटेंट्स ऑफ डायरेक्टर्स रिपोर्ट। वो कौन से कंटेंट्स हैं जो हर कंपनी के डायरेक्टर रिपोर्ट में आएंगे? फेयर रिव्यू ऑफ बिजनेस क्या होता है, अल्लाह जाने क्या होता है, मुझे नहीं पता, मुझे नहीं पता फेयर रिव्यू ऑफ बिजनेस क्या होता है। मैं फेयर रिव्यू ऑफ बिजनेस होगा, मेरा ख्याल ये है कि इससे मुराद ये है कि ओवरऑल पूरे साल में क्या तबाही फिरती रही हमारे बिजनेस में, कोरोना आया, फैक्ट्री बंद हो गई, गवर्नमेंट ने सब्सिडी दी, एक्सपोर्ट बढ़ गई, वगैरह वगैरह। ये होता है फेयर रिव्यू ऑफ बिजनेस। ये नॉर्मली इंडस्ट्री, अ, की परफॉर्मेंस को डिस्कस किया जाता है। फिर और क्या लिखा जाए, रिकमेंडेड डिविडेंड if any, अगर कोई डायरेक्टर ने डिविडेंड रिकमेंड किया वो डायरेक्टर रिपोर्ट में लिखा जाता है, ताकि शेयर होल्डर को पता चल जाए अच्छा डायरेक्टर ने ये डिविडेंड रिकमेंड किया है, हमने आगे कितना अप्रूव करना है, इतना ही करें कि इसे कम करें, क्योंकि ज्यादा तो कर नहीं सकते। और ट्रांसफर टू रिजर्व, प्रॉफिट का कितना हिस्सा डिविडेंड के तौर पे देना है और कितना हिस्सा रिजर्व को ट्रांसफर करना है वो भी लिखा जाएगा। If any, if any का मतलब अगर कोई प्रॉफिट वगैरह, जाहिर है कोई प्रॉफिट होगा तो ही ये भी बात आएगी, तो भी यही बात आएगी। अगर प्रॉफिट नहीं ड्यूरिंग the year loss है तो ना ये आएगा ना ये आएगा, सिर्फ फिर फेयर रिव्यू आएगा। इसलिए दूसरे तीसरे पॉइंट के साथ उसने if any लिख दिया है, क्योंकि जब कंपनी को प्रॉफिट हो, जब डिविडेंड, अ, रिकमेंड किया जाए तब ये सेक्शन आएंगे, वरना नहीं आएंगे। अच्छा ये तो समझ आ गई डिविडेंड ट्रांसफर टू रिजर्व। आपने अकाउंटिंग में क्वेश्चन भी किए होंगे जिसमें वो कहता है प्रॉफिट का इतना हिस्सा डिविडेंड और इतना बाकी ट्रांसफर कर दो रिजर्व में, नहीं किए तो कोई मसला नहीं, आगे चल के कर लेंगे। पब्लिक कंपनी के केस में मजीद चीजें लिखनी है, क्या मजीद लिखनी है, यानी ये भी लिखनी है, मजीद लिखनी है। क्या नेम ऑफ डायरेक्टर, डायरेक्टर के नाम आगे समझ। Change in nature of business नहीं समझ आई कोई बात नहीं, रटा लगाएं। वैसे इसका मतलब क्या भला कि अगर ड्यूरिंग the year आपने, अ, prince-, principal line of business class को चेंज किया है तो यहां पे जिक्र किया जाएगा कि हमने बिजनेस के नेचर पहले हम, अ, कुछ और काम करते थे, अब कुछ और कर रहे हैं। Information about default in payment of debt, अगर कंपनी ने किसी से लोन लिया था उसको पे नहीं कर सकी डेट टाइम पे, उसके बारे में इंफॉर्मेशन, यानी कंपनी खुद बता रही होगी कि ये मैंने इस, इसको टाइम पे पे नहीं कर सके। Pattern of share holder, company के शेयर किस किस लो-, लोगों के पास है, इंस्टीट्यूशन, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन कितने हैं, पब्लिक सेक्टर में कितने हैं, म्यूचुअल फंड्स कितने हैं, ये एक लिस्ट बनती है पैटर्न ऑफ शेयर होल्डर से कहते हैं, याद रखें, रट्टा लगाएं और कोई जरूरत नहीं। Name and region of holding company, अगर इस कंपनी की कोई होल्डिंग कंपनी है बाहर की तो उसका नाम और रीजन बताया जाएगा, कहीं ये तो नहीं कि इसराइल की होल्डिंग कंपनी है। रिस्क एंड अनसर्टेनिटीज, पता नहीं क्या है, ये होता है कि जी बिजनेस को आगे चलने में क्या क्या प्रॉब्लम आ सकते हैं। वैसे अगर आप आजकल किसी कंपनी की डायरेक्टर रिपोर्ट देखें ना, उसमें रिस्क एंड अनसर्टेनिटी में कोरोना लाजमी आएगा, लाजमी जिक्र हुआ होगा कि कोरोना की वजह से अनसर्टेनिटी है, कुछ पता नहीं कब बिजनेस खुल जाए, कब बंद हो, कब क्या क्या नहीं। एडिक्वेसी ऑफ इंटरनल कंट्रोल, भूल के भी इसको समझने की कोशिश नहीं करनी है। इंटरनल कंट्रोल क्या होता है? ये बेसिकली कंपनी का इंटरनल सिस्टम होता है कि किस तरीके से काम चलाना है। Earning per share, earning per share का मतलब है कंपनी के एक शेयर पे कितना मुनाफा हुआ। ये आप अकाउंटिंग में पढ़ेंगे, अभी, अभी तो नहीं, ये एफ आर टू में तो नहीं है ना, हाँ सी एफ लेवल पे चला गया। अर्निंग पर शेयर ये अकाउंटिंग का टॉपिक है, इसकी आप कैलकुलेशन सीखेंगे अकाउंटिंग में। इसकी सिंपल कैलकुलेशन है, प्रॉफिट को नंबर ऑफ शेयर से डिवाइड कर दें, ये बताता है कि एक शेयर पे कंपनी को कितना प्रॉफिट हुआ। अच्छा, क्या ऐसा पॉसिबल है कि इस सेक्शन में लिखा हो अर्निंग पर शेयर है बीस रुपए, अर्निंग पर शेयर बीस रुपए का मतलब क्या है, एक शेयर पे कंपनी को बीस रुपए प्रॉफिट हुआ है, और यहां पे लिखा हो कि एक शेयर पे पांच रुपए डिविडेंड मिलेगा, क्या ऐसा पॉसिबल है? बिल्कुल। तो बाकी पंद्रह किधर जाएगा? हाँ, रिजर्व में, ठीक है। तो ये बेसिकली रिकंसिलिएशन से बन जाती है कि प्रॉफिट कितना हुआ, कितना डिविडेंड के तौर पर दिया, कितना रिजर्व गया। सब्सिक्वेंट इवेंट्स अकाउंटिंग का टॉपिक है, कुछ भी नहीं मैं समझा रहा, लेकिन कोई सब्सिक्वेंट इवेंट होंगे। सब्सिक्वेंट इवेंट का मतलब यह था ब्रीफली कि हमारा साल खत्म होने के बाद अगर कोई बड़ी तबाही हुई है तो उसका जिक्र कर दिया जाए, ऐसे एडिशनल इन्फॉर्मेशन के तौर पर यूजर्स को बता दिया जाए। मॉडिफाइड ओपिनियन ऑफ ऑडिटर, अगर ऑडिटर ने फाइनेंशियल स्टेटमेंट में कोई गड़बड़ ढूंढ ली और ऑडिटर रिपोर्ट में लिखा हुआ है कि मैं, मैं डायरेक्टर ने गड़बड़ की है, तो डायरेक्टर्स फिर अपनी रिपोर्ट में बताते हैं कि सर ये गड़बड़ नहीं है, ये हमारा इख्तलाफ, असूली इख्तलाफ है, असूली इख्तलाफ है। अ, ऑडिटर ये कह रहे हैं कि आपने डेप्रिसिएशन नहीं रिकॉर्ड की, हम कह रहे हैं डेप्रिसिएशन इसलिए नहीं रिकॉर्ड की क्योंकि इससे प्रॉफिट कम हो जाता, तो असूली इख्तलाफ है हमारा। जो भी डायरेक्टर लिखना चाहे यहाँ पे लिख सकते हैं। जाहिर है कोई ना कोई अगर ऑडिटर ने एतराज उठाया तो वो वैलिड होगा, डायरेक्टर ने अपनी जस्टिफिकेशन दे दी, कोई भी होंगी बोंगी जस्टिफिकेशन दे दिया करते होते हैं। यह एडिशनल कंटेंट्स जो समझ आ जाए समझ लेना है, इससे ज्यादा मेहनत नहीं करनी, बाकी सारा रट्टा रट्टा लाजमी लगाना। हाँ, लॉ में एक चीज सुन लीजिएगा, रट्टा तो लगाना ही लगाना है, रट्टा के बाद केस स्टडीज भी लगाना। मुझे याद है कि मेरा एक दोस्त होता था जब मैं स्टूडेंट था, तो उसका एक डायलॉग होता था, वो क्या करता था मुझे आज तक याद है, रट्टाफिकेशन is the best fication from all fication, ठीक है, और उसे सीए नहीं हो पाया था, ये भी बता था, इसलिए कि शायद अब मैं सोचता हूं शायद उसने सिर्फ और सिर्फ रट्टा ही लगाया, लेकिन याद रखिए हमने लॉ पास करने के लिए रट्टा तो लगाना ही लगाना है, रट्टा के बाद केस स्टडीज को भी अटेम्प्ट करना है। याद रखिए रट्टे के बगैर केस स्टडीज भी अटेम्प्ट नहीं होते।
और हमें कुछ क्वेश्चन रिप्रोडक्शन के भी तो आते हैं, तो ये जहन में रखिएगा, ये, अ, जो स्टूडेंट्स कंसेप्ट के ऊपर ज्यादा स्ट्रांग होते हैं ना, वो फिर केस स्टडी को सॉल्व कर जाते हैं, लेकिन रटे वाला क्वेश्चन आ जाता है उसमें समटाइम फंस जाते हैं। तो मजबूरी है, क्या करें, करना पड़ेगा। रटा भी लगा, रटा बुरी चीज़ नहीं होती, लेकिन हमें पता होना चाहिए किस तरीके से लगाना है। रटे का असूल ही होता है कि कम से कम अल्फाज का रटा लगाना है, कम से कम, यानी सिर्फ हेडिंग्स वगैरह, ठीक है, जैसे इस, इस, इसमें मैं ये कह रहा हूँ, ठीक है, आपने सिर्फ इनको रटा लगाना पड़ेगा, कोई बुरी बात नहीं है, ठीक है। और रटा लगा के इसको लिखा, अब, अब कुछ स्टूडेंट कहते हैं सर हमसे रटा नहीं लगता, उसका क्या इलाज है? भाई लिख लिख के करें, लिख लिख के करें। मैं भी जब स्टूडेंट था मेरे से रटा नहीं लगता था, लिख के करता, और लिखने में हमेशा कम ही होता था। यानी मैं अगर जब स्टूडेंट था, मैं इस तरह का लर्निंग ऑब्जेक्टिव याद करता था तो इसमें दस पॉइंट होते थे, दस पूरे नहीं होते थे। पहले पांच जहन में आए, फिर सात आए, फिर आठ आए, फिर सात आठ नौ, सात आठ नौ, ये एवरेज रहती थी, दस नॉर्मली पूरे नहीं हुआ करते थे, तो कोई मसला नहीं है। लेकिन आपने याद रखिए, लॉ पास करने के लिए आपको रटा भी लगाना पड़ेगा और केस स्टडी की भी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, और दोनों रिटन फॉर्म में करने पड़ेंगे, दोनों रिटन फॉर्म में। अगर आपने लेक्चर सुन लिया, सारा कुछ समझ आ गया, केस स्टडी पढ़ ली, क्वेश्चन पढ़ लिया, सोल्यूशन देख के सारा कुछ समझ आ गया, पास नहीं होंगे। क्यों नहीं पास होंगे? रट्टा नहीं लगा, एग्जाम में जाके भूल जाएंगे, जहन में आएगा नहीं, लिखने की प्रैक्टिस नहीं की होगी, ठीक है। तो सिर्फ रट्टा फेल करेगा, सिर्फ कंसेप्ट भी फेल करवा देगा। रट्टा प्लस केस स्टडी, इनको इंटीग्रेट करना पड़ेगा, इनका कॉम्बिनेशन लेके चलना पड़ेगा पास होने के लिए। अच्छा चलिए अब आगे चलते हैं। Additional listed companies, listed company के लिए एडिशनल कंटेंट्स क्या है? लिस्टेड कंपनी के केस में एक सेक्शन ऐड किया जाएगा डायरेक्टर रिपोर्ट में, बिजनेस रिव्यू। ये बेसिकली ये वाला जो बिजनेस रिव्यू सेक्शन है जिसमें बिजनेस के हालात वाकयात बताते, इसमें एडिशनली, एडिशनली ये चार चीजें भी लिखी जाएंगी। क्या? Factors affecting future performance of company, कि फ्यूचर में क्या उम्मीद है, चले पिछला साल तो कोरोना खा गया सारा कुछ हमारा, अगले क्या कोई उम्मीद है कि नहीं है। Activity regarding CSR, CSR था कॉर्पोरेट सोशल रिस्पांसिबिलिटी, क्या कंपनी अपने प्रॉफिट के लिए ही काम करती रही है कि मुफाद आमा के लिए भी कोई काम किया है? तो यहाँ पे डॉक्टर कहेंगे हाँ, हमने सारा साल जो है इतनी पोल्यूशन अपनी फैक्ट्री के जरिए से फैलाते रहे, तो लेकिन उसको काउंटर करने के लिए हमने एक दरख्त भी लगाया, वो है कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी। एक फ़कीर आया था उसको खाना भी खिलाया, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्स। इस तरह के जो अच्छे काम है उनका जिक्र किया जाएगा, अगर कोई किया तो, नहीं किया तो फिर भी लिख दे, कौन सा कोई चेक करेगा आके। Impact of business on environment, हमारे बिजनेस का एनवायरनमेंट, ये पोल्यूशन वगैरह का जिक्र कर रहा है, एनवायरनमेंट पे क्या इफेक्ट है। Adequacy of internal control, internal control adequate है कि नहीं। इंटरनल कंट्रोल आपको इधर नहीं बताया तो क्या इधर बताऊंगा, एक्सप्लेन करूंगा क्या होता है? नहीं, कभी भी नहीं करूंगा, ये रट्टा लगाना आपने, इसलिए कि ये एक टेक्निकल टर्म है। इससे मुराद क्या होता है, कंपनी का अपना इंटरनल सिस्टम कि कैसे कंपनी, अ, चलेगी, ठीक है। लेकिन ये आप किसी और सब्जेक्ट में जाके पढ़ेंगे। ये है हमारे कंटेंट्स। फिर बता रहा हूं एग्जाम में आपने कंटेंट्स, जब ये आई कैप का फेवरेट क्वेश्चन है क्योंकि इसमें स्टूडेंट यही गलती करते हैं, वो कहता है बताओ लिस्टेड कंपनी की डायरेक्टर्स रिपोर्ट में कौन से कंटेंट्स आएंगे, स्टूडेंट सिर्फ यही लिखाते हैं जैसे इसी के ऊपर सर लिस्टेड लिखा होता है, बाकी के ऊपर तो लिस्टेड नहीं लिखा हुआ था, तो यही लिखने थे। और भाई ये लिस्टेड कंपनी के डायरेक्टर रिपोर्ट में ये तो आएंगे, ये भी आएंगे। लिस्टेड कंपनी पब्लिक नहीं होती क्या? पब्लिक होती है ना, तो उसमें ये वाले क्यों नहीं आएंगे जो पब्लिक कंपनी वाले हैं, ठीक है। और ये तो एवरी कंपनी में। हाँ, अगर एग्जाम में क्वेश्चन पूछे बताओ लिस्टेड कंपनी के बिजनेस रिव्यू सेक्शन में क्या-क्या एलिमेंट्स आएंगे, क्या क्वेश्चन पूछे? लिस्टेड कंपनी के बिजनेस रिव्यू सेक्शन में, डायरेक्टर्स रिपोर्ट के अंदर बिजनेस रिव्यू सेक्शन में, तो फिर सिर्फ यही लिखने हैं, क्योंकि इसने खास तौर पे कह दिया कि मुझे सिर्फ बिजनेस रिव्यू सेक्शन के अंदर बताओ। लेकिन अगर सिंपल कहे लिस्टेड कंपनी के डायरेक्टर रिपोर्ट में कौन सा है, तो भाईजान ये सारे लिखने हैं आपने। अगर सिर्फ यही लिखे तो फिर रिजल्ट की जिम्मेदारी मेरी नहीं है। वैसे तो अगर सारे भी लिखते रिजल्ट की जिम्मेदारी फिर भी मेरी नहीं है, आपको पहले बताया हुआ है। टीचर की जिम्मेदारी होती है सिर्फ सिलेबस कंप्लीट करवाना, रीजनेबल प्रैक्टिस करवाना, कामयाबी नाकामी अल्लाह ताला के हाथ में है, उसके लिए अल्लाह ताला को राजी करें और वालदैन को भी। अच्छा, अब आगे चलते हैं। डायरेक्टर्स रिपोर्ट के बाद नेक्स्ट कंसेप्ट क्या है हमारा? इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएटेड कंपनी। लेकिन जैसा कि मैंने आपसे वादा किया है कि इसमें कोई, अ, लीगल रिक्वायरमेंट्स की तरफ नहीं जाऊंगा मैं, बल्कि सिर्फ, अ, ब्रीफ कंसेप्ट को हम डिस्कस करेंगे इसमें कि इसमें इन्वेस्टमेंट क्या है, एसोसिएटेड कंपनी क्या है। जी पास कीजिएगा। तो पहले हम समझते हैं इन्वेस्टमेंट का क्या मतलब है, फिर हम समझेंगे एसोसिएटेड कंपनी का क्या मतलब है। इन्वेस्टमेंट का मतलब है कि आपने, जैसे जनरली हम वर्ड यूज करते हैं, आपने किसी दूसरे को उसके बिजनेस में पैसे लगा दिए, पैसे लगाना, पैसे देना, ये कहलाता है इन्वेस्टमेंट। आम जबान में हम इसको बोलते हैं। लीगली लॉ ये कहता है अगर आपने किसी एक कंपनी ने किसी दूसरी कंपनी में पैसे लगाए इन फॉर्म ऑफ इक्विटी, यानी उसके शेयर्स खरीदे, ये भी इन्वेस्टमेंट है। अगर शेयर्स नहीं खरीदे, लोन के तौर पे उसको पैसे दिए, ये भी इन्वेस्टमेंट है। यानी याद रखिए इन्वेस्टमेंट में शेयर्स खरीदना भी आ जाएगा और अगर आपने लोन दिया ये भी इन्वेस्टमेंट ही कहलाएगा। या अगर आपने गारंटी या कोई एडवांस वगैरह दिए हैं पैसे, ये भी इन्वेस्टमेंट की डेफिनेशन में आएंगे। हाँ, जो नॉर्मल ट्रेड क्रेडिट है वो इन्वेस्टमेंट की डेफिनेशन में नहीं आएगा। फॉर एग्जांपल मुझे ये बताइए, मैंने एक कंपनी के दस हजार शेयर खरीदे, क्या मैंने उस कंपनी में इन्वेस्टमेंट की? वो इन्वेस्टमेंट है? अच्छा, मैंने दस हजार शेयर नहीं खरीदे, उसको दस लाख रुपया दिया जो उसने मुझे एक महीने के बाद वापस करना है, क्या इन्वेस्टमेंट है? क्या मैं ये कह सकता हूं मैंने उस कंपनी में इन्वेस्टमेंट की है? बिल्कुल। उस कंपनी का को मैंने लोन तो नहीं दिया, लेकिन मैंने एक और बंदे से कहा यार तुम इसको लोन दे दो, अगर कंपनी ने पैसे वापस नहीं किए तो मैं पैसे वापस करूंगा, गारंटी दी। क्या ये गारंटी देना भी इन्वेस्टमेंट है? ये याद रखिएगा, गारंटी देना भी इन्वेस्टमेंट है। हालांकि इसमें पैसे हमारे हाथ से नहीं गए, लेकिन जाहिर है अगर कंपनी डिफॉल्ट करेगी तो हमें पैसे देने पड़ेंगे। लॉ कहता है ये भी इन्वेस्टमेंट है। और अगर एडवांस दिया ये भी इन्वेस्टमेंट, लेकिन एडवांस, ये याद रखिए एडवांस में ये नॉर्मल ट्रेड क्रेडिट इन्वेस्टमेंट नहीं है। जैसे फर्ज कीजिए कि होंडा वालों गा-, गा-, गाड़ियां बनाते हैं और उनकी प्रैक्टिस ये है कि गाड़ी अगर खरीदनी है तो तीन महीने पहले आपको एडवांस जमा करवाना पड़ेगा। मैंने गाड़ी बुक करवाई और पचास लाख रुपए उनको दे दिए, ये मैंने एडवांस दिया उनको, एडवांस में पैसे दिए ना, क्या ये इन्वेस्टमेंट है? लॉ कहता है ये इन्वेस्टमेंट नहीं है। क्यों? क्योंकि ये नॉर्मल ट्रेड क्रेडिट है, नॉर्मली इसी तरह होता है।
लेकिन फर्ज कीजिए कि अगर मैंने अपने बिजनेस के लिए एसी खरीदने थे और पेल वालों से मैंने, पेल वालों को मैंने, अ, छह महीने पहले ही पचास लाख रुपया दे दिया। हालांकि नॉर्मली उस सेक्टर में होता क्या है कि पहले वो एसी प्रोवाइड करते हैं फिर उसके बाद उनको पेमेंट होती है, लेकिन मैंने नॉर्मली जो ट्रेड प्रैक्टिस है उसको फॉलो नहीं किया, बल्कि एडवांस में पचास लाख रुपया दे दिया, जो नॉर्मल ट्रेड प्रैक्टिस नहीं है। अब बताइए ये एडवांस इन्वेस्टमेंट है कि नहीं? ये वाला एडवांस इन्वेस्टमेंट है। तो याद रखें जो पैसे आपने कंपनी को दिए इक्विटी की शक्ल में, लोन की शक्ल में, या पैसे नहीं गारंटी दे दी, या पैसे एडवांस दिए नॉर्मल ट्रेड प्रैक्टिस से हटके, वो इन्वेस्टमेंट कहलाएगी। हाँ, नॉर्मल ट्रेड की जो प्रैक्टिस है उसके मुताबिक एडवांस दिया, वो इन्वेस्टमेंट नहीं कहलाएंगे, वो इन्वेस्टमेंट नहीं कहलाएंगे। ठीक है, जैसे फर्ज कीजिए कि मैंने, अ, पेल वालों को रॉ मटेरियल उधार दे दिया। नॉर्मली ट्रेड में इसी तरह होता है कि रॉ मटेरियल उधार दिया जाता है तीस दिन के लिए, नॉर्मल इंडस्ट्री में इसी तरह हो रहा है। मैंने भी तीस दिन के लिए उधार दे दिया, क्या ये इन्वेस्टमेंट है? लॉ कहता है ये इन्वेस्टमेंट नहीं है। क्यों? ये नॉर्मल ट्रेड इन्वेस्टमेंट है। लेकिन अगर नॉर्मली कैश में ट्रांजैक्शन होती है और मैंने लेकिन कैश में नहीं बल्कि उधार में ट्रांजैक्शन की, या नॉर्मली उधार तीस दिन के लिए, लिए दिया जाता है, मैंने उधार नब्बे दिन के लिए दिया, अब बताइए ये वाला जो ट्रेड क्रेडिट है ये इन्वेस्टमेंट है कि नहीं? ये इन्वेस्टमेंट है। क्यों इन्वेस्टमेंट है? क्योंकि ये नॉर्मल ट्रेड क्रेडिट में नहीं है। अगर आप नॉर्मल ट्रेड क्रेडिट में कोई पैसे लेते देते हैं, उधार करते हैं, वो इन्वेस्टमेंट नहीं होगा। नॉर्मल ट्रेड क्रेडिट से हटके अगर पैसे लेते देते हैं वो इन्वेस्टमेंट कहलाएगा। तो सबसे पहले तो ये मेरे इन्वेस्टमेंट में चार अल्फाज हैं, चारों आपको पता होना चाहिए, और खासतौर पे ये पता ना हो चाहिए कि नॉर्मल ट्रेड डीलिंग्स के दौरान में, नॉर्मल ट्रांजैक्शन के दौरान में जो आप कैश लेते देते हैं वो हमारा इन्वेस्टमेंट नहीं कहलाता। अब चलते हैं आगे, एसोसिएटेड कंपनी की डेफिनेशन। एसोसिएटेड कंपनी की डेफिनेशन, एसोसिएटेड कंपनी की डेफिनेशन के लिए समझाने के लिए मैं आपके सामने एक छोटा सा स्ट्रक्चर ड्रॉ कर रहा हूं। मुझे बताइए बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन कितनी तरह की होती हैं? तीन तरह की, सोल प्रोप्राइटरशिप, पार्टनरशिप और कंपनी। सोल प्रोप्राइटर है तो जिसका मालिक होगा उसे हम कहते हैं ओनर, पार्टनरशिप है तो जो मालिक होगा उसे कहेंगे पार्टनर, और अगर कंपनी है तो जो उसका मालिक या मैनेज करने वाले लोग होते हैं उन्हें कहते हैं डायरेक्टर या कहते हैं शेयर होल्डर, जो उसको मैनेज या ओन करने वाले हैं। ये एक कंपनी, कंपनी ए है या बिजनेस ए है, ये एक दूसरा बिजनेस है बी। इसमें भी हो सकता है सोल प्रोप्राइटर है तो इसको कोई ओनर ओन कर रहा होगा, पार्टनरशिप फर्म है तो कोई पार्टनर ओन कर रहा होगा, कंपनी है तो डायरेक्टर या शेयर होल्डर ओन कर रहा होगा। चूंकि हम कंपनीज एक्ट पढ़ रहे हैं इसलिए एग्जाम में केस स्टडी में वो आपसे ये वाली सिचुएशन नहीं पूछेगा, लेकिन चूंकि डेफिनेशन में शामिल है इसलिए मैंने ये भी कवर कर दी। एग्जाम में नॉर्मली वो आपसे ये वाली सिचुएशन पूछा करेगा। अब रूल क्या है? रूल ये है, एसोसिएटेड कंपनी कौन सी होती है? अगर या एसोसिएटेड अंडरटेकिंग। अगर कंपनी टू कंपनी रिलेशनशिप है तो इसे कहते हैं एसोसिएटेड कंपनीज। अगर एक कंपनी है लेकिन दूसरा कंपनी नहीं, कोई इंडिविजुअल्स है, तो फिर उनके लिए एसोसिएटेड कंपनी का वर्ड नहीं यूज होता। क्या वर्ड यूज होता है? अंडरटेकिंग का। अगर दोनों कंपनीज हो तो हम कहेंगे एसोसिएटेड कंपनी है। अगर उनमें से एक भी कोई इंडिविजुअल है ना, यानी सोल प्रोप्राइटर है या पार्टनर है, तो हम वर्ड क्या यूज करते हैं फिर? ये दोनों क्या कह रहा है? कहता है अगर एक ओनर या पार्टनर या कंपनी का डायरेक्टर या 20% और मोर का शेयर होल्डर, जिसे हम 20% शेयर होल्डर कहते हैं, अगर ये किसी दूसरी ऑर्गेनाइजेशन में भी ओनर, पार्टनर या डायरेक्टर या 20% से ज्यादा का शेयर होल्डर है, तो ये दोनों बिजनेस आपस में एसोसिएटेड है। मैं बात समझ आई? अच्छा बताइए, एक ओनर एक बिजनेस में ओनर है, एक बंदा एक बिजनेस में ओनर है, दूसरे में भी ओनर है, ये क्या हुए? एसोसिएटेड हो गए। एसोसिएटेड कंपनी के एसोसिएटेड अंडरटेकिंग, अंडरटेकिंग। एक में ओनर है, दूसरे में पार्टनर है, बताते जाए जल्दी। एक में ओनर, दूसरे में डायरेक्टर या शेयर होल्डर है 20%, एसोसिएटेड अंडरटेकिंग। एक में पार्टनर, दूसरे में ओनर, एक में पार्टनर, दूसरे में पार्टनर, एसोसिएटेड हो गए। एक में पार्टनर, दूसरे में डायरेक्टर, दूसरे बिजनेस में डायरेक्टर नहीं आया, 20% ज्यादा का शेयर होल्डर। एक डायरेक्टर एक कंपनी में डायरेक्टर है, वो दूसरी ऑर्गेनाइजेशन में ओनर एसोसिएटेड, दूसरी में पार्टनर, दूसरी में डायरेक्टर है 20% ज्यादा का शेयर होल्डर। ठीक। अब चूंकि एग्जाम में ये वाला पोर्शन ज्यादा पूछता है, इसलिए मैं इस, इसकी आपसे दोबारा रिवीजन पूछना करवाना चाहता हूं। एक बंदा एक कंपनी में डायरेक्टर है या 20% से ज्यादा का शेयर होल्डर है, वो दूसरी कंपनी में भी डायरेक्टर है या 20% से ज्यादा का शेयर होल्डर है, तो क्या होगा? एक में डायरेक्टर, दूसरी में डायरेक्टर, सो दोनों कंपनीज क्या हो गई? एक कंपनी में डायरेक्टर है, दूसरी में 20% या उससे ज्यादा का शेयर होल्डर है, दोनों एसोसिएटेड कंपनीज होगी। समझ आ रहा है आपको? एसोसिएटेड। आपको याद है मैंने इससे पहले आपको कंसेप्ट बताया हुआ है होल्डिंग सब्सिडरी का, याद है ना चैप्टर 11 में? कंसेप्चुअली होल्डिंग का मतलब अब्बू जी, सब्सिडरी का मतलब बेटा, एसोसिएटेड का मतलब रिश्तेदार। मुझे बताइए रिश्तेदारों में सिर्फ होल्डिंग सब्सिडरी होती है या इसके अलावा भी लोग होते हैं? ठीक है, तो ये लोग तो एसोसिएटेड में है, एक कंपनी का डायरेक्टर किसी दूसरी कंपनी का डायरेक्टर है, ये आपस में एसोसिएटेड है। लेकिन मुझे बताइए ये एक होल्डिंग कंपनी है, इसकी एक सब्सिडरी है, इसकी एक दूसरी सब्सिडरी भी है एस टू, ये एस वन है, एस वन। अच्छा बताइए, ये आपस में होल्डिंग कंपनी है, होल्डिंग सब्सिडरी है, क्या ये आपस में एसोसिएटेड कंपनी है? एच और एस वन एसोसिएटेड है, कैसे? होल्डिंग और सब्सिडरी इनका आपस में रिलेशनशिप होल्डिंग सब्सिडरी का तो है, क्या ये एसोसिएटेड कंपनीज भी हैं एक दूसरे की? हैं। कैसे हैं? क्योंकि शेयर होल्डर, ठीक है, शेयर होल्डिंग। अगर आपकी एक कंपनी में 20% से ज्यादा इन्वेस्टमेंट हो जाए, 20% या उससे ज्यादा, तो वो एसोसिएटेड बन जाती है। तो 50% जो कि 20% से ज्यादा है तो वो एसोसिएटेड कंपनी बन जाती है। अच्छा, ये दोनों आपस में एसोसिएटेड हैं, एच और एस वन, एच और एस टू आपस में एसोसिएटेड हैं, एस वन और एस टू आपस में एसोसिएटेड हैं, यस, ये भी एसोसिएटेड है। ये लॉ ये कहता है जो company under common management and control है, जो company under common management and control है वो भी एसोसिएटेड है। अब जरा आते हैं इस डेफिनेशन को समझने की कोशिश करते हैं। एसोसिएटेड कंपनी की डेफिनेशन क्या कहता है? कहता है अगर कोई एक ओनर या पार्टनर, ओनर या पार्टनर भी है लेकिन मैंने उसको स्किप कर दिया, वो रट, रटा लगाते हुए आपने ओनर पार्टनर को भी याद करना। अगर कोई एक डायरेक्टर या 20% से ज्यादा शेयर होल्डर किसी कंपनी में, किसी दूसरी कंपनी में भी डायरेक्टर या 20% से ज्यादा का शेयर होल्डर है, दोनों कंपनीज क्या हो जाएंगी? एसोसिएटेड। मैं नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान में डायरेक्टर हूं, फर्ज कीजिए, अल्लाह ना करे वैसे, फर्ज कीजिए, और बैंक ऑफ पंजाब में भी डायरेक्टर हूं, क्या दोनों नेशनल बैंक और बैंक ऑफ पंजाब एसोसिएटेड कंपनीज हो गई? बिल्कुल हो गई, क्योंकि डायरेक्टर कॉमन हो गया, एक जगह पे कॉमन डायरेक्टर हूं यहाँ 20%। अच्छा, मैंने नेशनल बैंक में डायरेक्टर लेकिन बैंक ऑफ पंजाब में डायरेक्टर नहीं हूं, 20% से ज्यादा का शेयर होल्डर हूं, क्या अब दोनों एसोसिएटेड बन गई? अब भी बन गई। लेकिन याद रखें ये share holding ordinary share holding होनी चाहिए, प्रेफरेंस या नॉन वोटिंग शेयर्स को एसोसिएटेड का स्टेटस डिटरमिन करने के लिए कंसीडर नहीं किया जाता। अच्छा, यहां पे एक मैं आपको वार्निंग दे दूं, होल्डिंग सब्सिडरी का रिलेशनशिप डिसाइड करना ना, उसके लिए 50% है, 50% एसोसिएटेड के स्टेटस के लिए परसेंटेज क्या है? 20, ये 20 और 50 का फर्क रखना है में। और अगर किसी डायरेक्टर के पास शेयर्स नहीं लेकिन उसके स्पाउस या माइनर चाइल्ड के पास शेयर्स हैं तो वो भी ऐसे ही समझा जाता है जैसे डायरेक्टर के पास है। मैं एक कंपनी का डायरेक्टर हूं, दूसरी कंपनी में मेरे पास शेयर्स नहीं है, फर्ज कीजिए स्पाउस या माइनर चाइल्ड के पास 25% शेयर्स हैं, अब क्या ये दोनों कंपनी एसोसिएटेड बन जाएगी? Companies under common management and control, ये भी एसोसिएटेड होती हैं। और या कंपनीज आपस में होल्डिंग सब्सिडरी है, ये भी एसोसिएटेड होती है। अच्छा, ये बड़ा अजीब कंसेप्ट है कि जो कंपनीज आपस में होल्डिंग सब्सिडरी है वो एसोसिएटेड भी है। मुझे बताइए, ये कंपनी है एच, इसने एस के सिक्सटी, इसने एस के 10% शेयर खरीदे, दोनों एसोसिएटेड है? नहीं। 20% शेयर खरीदे, दोनों एसोसिएटेड बन जाएंगे। एक कंपनी दूसरे के 20% शेयर खरीदे या उससे ज्यादा एसोसिएटेड बन जाए। अगर 51% शेयर खरीदे तो ये दोनों कंपनीज होल्डिंग सब्सिडरी भी हैं, एसोसिएटेड भी हैं। एसोसिएटेड कैसे हैं? क्योंकि 20% से भी ज्यादा है। स्टूडेंट कहता है सर ये कैसे हो सकता है? मैं कहता हूँ भाई मुझे ये बताया, एसोसिएटेड का मतलब रिश्तेदार, होल्डिंग सब्सिडरी का मतलब बाप बेटा। जो बाप बेटा है वो बाप बेटा तो है, लेकिन रिश्तेदार भी तो हैं। हर रिश्तेदार बाप बेटा नहीं होता, लेकिन हर बाप बेटा रिश्तेदार होते हैं। हर एसोसिएटेड कंपनी होल्डिंग सब्सिडरी नहीं है, लेकिन हर होल्डिंग सब्सिडरी एसोसिएटेड भी है, ये जहन में रखिएगा, ठीक है। तो होल्डिंग सब्सिडरी भी एसोसिएटेड है, लेकिन एसोसिएटेड में होल्डिंग सब्सिडरी के साथ कॉमन डायरेक्टरशिप या कॉमन शेयर होल्डिंग वाले लोग भी शामिल है। ये है कॉमन डायरेक्टरशिप शेयर होल्डिंग वाले, ये है होल्डिंग सब्सिडरी वाले। और फिर तीसरी कैटेगरी है मुदारबा मैनेज्ड बाय कंपनी, ये सिर्फ रट्टा लगाने के लिए और कुछ नहीं। लेकिन आखिरी चीज बता दूं, एसोसिएटेड कंपनी की कुछ एक्सेप्शंस भी हैं, और स्टूडेंट सबसे बड़ी गलती करते हैं, क्या एग्जाम में कहता है एसोसिएटेड कंपनी को डिफाइन करें, क्या क्वेश्चन आता है? एसोसिएटेड कंपनी को डिफाइन करें। स्टूडेंट ये तीन पॉइंट लिख देते हैं, एक्सेप्शन लिखना भूल जाते हैं, सर उसने पूछा ही नहीं था। भाई एक्सेप्शन पूछे या ना पूछे, एक्सेप्शन किसी भी डेफिनेशन का, सिर्फ एसोसिएटेड नहीं बल्कि किसी भी डेफिनेशन का लाजमी हिस्सा होते हैं। किसी भी कंसेप्ट को बताते हुए अगर उसकी एक्सेप्शन है, पूछे ना पूछे आपने बतानी है। तो खास तौर पे एसोसिएटेड कंपनी की डेफिनेशन पूछे, साथ में आपने एक्सेप्शन पूछे ना पूछे आपने लाजमी बतानी है। एक्सेप्शन क्या है? नॉमिनी डायरेक्टर। नॉमिनी डायरेक्टर बताने की जरूरत नहीं है, क्या है, पढ़ा हुआ है डायरेक्टर वाले टॉपिक में। इंडिपेंडेंट डायरेक्टर, इसका मतलब क्या है मुझे बताइए। एक बंदा एक कंपनी में डायरेक्टर है, दूसरी कंपनी में भी डायरेक्टर है, दोनों कंपनीज क्या हो गई? एसोसिएटेड। लेकिन एक में डायरेक्टर है जेन्युइन, दूसरे में डायरेक्टर है नॉमिनेटेड बाय गवर्नमेंट या इंडिपेंडेंट डायरेक्टर। तो नॉमिने डायरेक्टर या इंडिपेंडेंट डायरेक्टर एसोसिएटेड कंपनी की एक्सेप्ट, इसका मतलब है एक में आप सही डायरेक्टर है जेन्युइन, एक में नॉमिनी या इंडिपेंडेंट है, तो अब दोनों कंपनी एसोसिएटेड नहीं बनेंगे, क्योंकि nominee director independent director exception है। ये बात समझ आई जो मैं समझाना चाह रहा हूं? एक कंपनी में डायरेक्टर, दूसरी में भी डायरेक्टर एसोसिएटेड, लेकिन एक में नॉमिनी डायरेक्टर है या इंडिपेंडेंट डायरेक्टर है, फिर दोनों एसोसिएटेड नहीं होंगे। Shares owned by National Investment Trust या share registered in the name of CDC, ये जो शेयर्स होते हैं ना नेशनल इन्वेस्टमेंट, ये गवर्नमेंट के शेयर्स होते हैं। अगर नेशनल इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट में या किसी और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन जो कि गवर्नमेंट ओन कर रही है, अगर गवर्नमेंट ओन कर रही है ना किसी कंपनी में शेयर्स, तो वो कंपनीज नेशनल इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट अगर शेयर्स ओन कर रहा है, यानी या यूं कह ले कि गवर्नमेंट ओन कर रही है, क्योंकि नेशनल इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट गवर्नमेंट का है, तो फिर वो कंपनी एसोसिएटेड नहीं समझी जाएगी, एक्सेप्शन है। और इसी तरह जो सीडीसी के पास शेयर है, सीडीसी ने भी जो शेयर्स होल्ड किए होते हैं ना, वो उसके अपने नहीं होते जेन्युइन, वो उसने दूसरों के बिहाफ पे शेयर्स होल्ड किए होते हैं। ये सीडीसी का कंसेप्ट जो है ना, ये लिस्टिंग रेगुलेशन में स्टॉक एक्सचेंज से रिलेट करता है, हमारे सिलेबस से बाहर है। इसी तरह नेशनल इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट भी सिर्फ नाम की हद तक हमारे सिलेबस में शामिल है, ये दोनों एनआईटी और सीडीसी, तो आपने भी सिर्फ नाम की हद तक इनको याद कर लिया। हाँ, ये जो एक्सेप्शन है ना, नॉमिनी डायरेक्टर इंडिपेंडेंट डायरेक्टर, इनको समझना हमारे लिए जरूरी है क्योंकि ये केस स्टडी में यूज हो सकती है।
तो ये चार हमारी एक्सेप्शन थी। आपने याद रखें आइंदा जब कभी एसोसिएटेड कंपनी की डेफिनेशन कोई पूछे, आपने तीन पॉइंट्स भी याद रख, बताने हैं उसको और साथ चार एक्सेप्शन भी बतानी है। खास तौर पे नॉमिनी और इंडिपेंडेंट डायरेक्टर वाली एक्सेप्शन याद रखें, केस स्टडी में भी टेस्ट होंगी। एनआईटी और सीडीसी वाली एक्सेप्शन केस स्टडी में नहीं, सिर्फ डेफिनेशन की हद तक नॉर्मली टेस्ट होती है। तो ये था हमारा आज का लेक्चर। आपने इसको याद भी करना है, एंड में जो प्रैक्टिस क्वेश्चंस हैं उनको भी अटेम्प्ट करना है। आज का लेक्चर यहाँ पे खत्म करते हैं। अल्लाह हाफिज। जी कैफ थ्री आज के लेक्चर का आगाज करते हैं। आज का लेक्चर हमारा चैप्टर 16 का लास्ट लेक्चर है और ना सिर्फ चैप्टर 16 का बल्कि कंपनी लॉ का भी लास्ट लेक्चर होगा हमारा। आज के लेक्चर में हमने दो लर्निंग ऑब्जेक्टिव स्टडी करने हैं, एक इन्वेस्टमेंट इन एसोसिएटेड कंपनी के हवाले से और दूसरा कि investment of a company in others name, कि क्या कभी ऐसा पॉसिबल है कि इन्वेस्टमेंट तो कंपनी करे, पैसा कंपनी का हो, लेकिन वो इन्वेस्टमेंट किसी दूसरे के नाम से की जाए। थोड़ा अजीब सा कंसेप्ट लगता है, लेकिन लॉ ने कुछ सिचुएशन में इसकी इजाजत दी है, उसके बारे में हम डिस्कशन करेंगे। राइस बुक के हवाले से हमारा लर्निंग ऑब्जेक्टिव 5 और 6 है। तो स्टार्ट करते हैं, पहले कंडीशंस की तरफ चलते हैं। Conditions for investment in associated company. आपको रिकॉल करवा दूं कि प्रीवियस लेक्चर में हम दो कंसेप्ट्स हमने डिस्कस किए थे, एक इन्वेस्टमेंट का मतलब क्या है और दूसरा एसोसिएटेड कंपनी का मतलब क्या है। कंप्लीट डेफिनेशन नहीं, लेकिन उसके की पार्ट्स मैं चाह रहा हूं आपके साथ रिवाइज कर दूं, case study point of view से, अ, जो अहम हिस्सा है। इन्वेस्टमेंट में इक्विटी इन्वेस्टमेंट भी शामिल होती है, यानी आप किसी कंपनी के शेयर खरीद लें और इन्वेस्टमेंट्स में डेट या लोन भी शामिल होता है, इसको भी लीगली इन्वेस्टमेंट ही कहा जाता है। और एसोसिएटेड कंपनी में याद रखिए, एसोसिएटेड कंपनी में होल्डिंग सब्सिडरी भी शामिल होती हैं, होल्डिंग सब्सिडरी भी एसोसिएटेड कंपनी है, और इसके अलावा अदर कंपनीज भी होती हैं। अदर कंपनीज से क्या मुराद है कि जैसे फर्ज कीजिए अदर कंपनीज जिनमें कॉमन, कॉमन डायरेक्टरशिप हो, कॉमन डायरेक्टरशिप हो या कॉमन शेयर होल्डिंग हो at the rate of 20%, at the rate of 20%, यानी एक डायरेक्टर दूसरी कंपनी में भी डायरेक्टर, इन्वेस्ट, अ, एसोसिएटेड कंपनीज, एक डायरेक्टर दूसरी कंपनी में 20% या उससे ज्यादा की शेयर होल्डिंग है उसके पास, दोनों कंपनी एसोसिएटेड हो गई। पर्सन एक कंपनी में 20% से ज्यादा शेयर होल्डिंग रखता है, दूसरी कंपनी में भी 20% से ज्यादा शेयर होल्डिंग रखता है, एसोसिएटेड हो गई। इवन एक कंपनी भी अगर किसी दूसरी कंपनी में 20% या उससे ज्यादा की शेयर होल्डिंग रखती है तो वो दोनों एसोसिएटेड हो गई। इसका मतलब यह हुआ एक कंपनी की दूसरी कंपनी में 25% शेयर होल्डिंग है तो दोनों एसोसिएटेड हो गई। अगर 55% शेयर होल्डिंग है तो वो होल्डिंग सब्सिडरी भी हो गई और एसोसिएटेड भी हो गई।
ठीक है, क्योंकि मैं बताया था होल्डिंग सब्सिडरी भी एसोसिएटेड में शामिल है। ये कुछ बेसिक, अ, कंसेप्ट्स थे जो हमने प्रीवियस लेक्चर के लास्ट, अ, लर्निंग ऑब्जेक्टिव में सीखे। अब हमें पता चल गया इन्वेस्टमेंट किसे कहते हैं, अब हमें पता चल गया एसोसिएटेड कंपनी किसको कहते हैं। हम सीखने क्या जा रहे हैं, क्या एक कंपनी अपनी एसोसिएटेड कंपनी में इन्वेस्टमेंट कर सकती है? क्या एक कंपनी अपनी एसोसिएटेड कंपनी में इन्वेस्टमेंट कर सकती है? अच्छा, आप कहें, आप कहेंगे कि, अ, क्या एक आदमी अपने भाई को उधार दे सकता है? ये भी एक तरह से इन्वेस्टमेंट एसोसिएटेड कंपनी की, अ, रफ सी एग्जांपल हो गई। आप कहेंगे सर ये उधार देना तो बहुत अच्छी बात है, रिश्तेदार जरूरत के वक्त रिश्तेदारों के काम आना बहुत अच्छी बात है। भाई बहुत अच्छी बात है, लेकिन ये फैसला उस बंदे को करना चाहिए जिसका पैसा लग रहा है, जिसका पैसा लग रहा है। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल हम, मेरा कोई रिश्तेदार है, क्या मुझे उसको उधार देना चाहिए? ये फैसला मैं करूंगा, मेरा भाई ये फैसला नहीं करेगा कि रिश्तेदार को मैं उधार दूं। भाई पैसे मेरे लगे, मर्जी भी मेरी। हाँ, अगर मेरे भाई ने फैसला करना है तो पैसे भी वो लगाए, सिंपल रूल। तो हमने लॉ में पढ़ा हुआ है डायरेक्टर के पास ये पावर होती है कि वो किसी कंपनी में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, शेयर बाय कर सकते हैं, लेकिन एसोसिएटेड कंपनी में इन्वेस्टमेंट अगर करनी है, फर्ज कीजिए एक कंपनी में डायरेक्टर, एक डायरेक्टर है, वो एक कंपनी में, कंपनी ए में भी डायरेक्टर है, बी में भी डायरेक्टर है, और उसने कहा जी कंपनी बी को लोन दे दिया जाए, तो ये इसका मतलब तो ये हुआ पैसा लगा है शेयर होल्डर का और फैसला डायरेक्टर कर रहा है कि शेयर होल्डर का पैसा मेरी ही एक दूसरी कंपनी में लगा दिया जाए जिसमें मैं 20% से ज्यादा का शेयर होल्डर हूं या जिसमें मैं डायरेक्टर हूं। तो ये तो सिचुएशन गलत होगी। इसी को सामने रखते हुए ताकि शेयर होल्डर के फंड्स का मिसयूज ना हो, लॉ ने कंडीशंस निकाल ली। क्या कि अगर कोई कंपनी किसी एसोसिएटेड कंपनी में इन्वेस्टमेंट करना चाहे तो क्या कंडीशंस होंगी। केस स्टडी के पॉइंट ऑफ व्यू से तो रटा लगा लें, लेकिन सॉरी, अ, रिप्रोडक्शन के क्वेश्चन के लिहाज से तो रटा लगा लें, लेकिन अगर केस स्टडी सॉल्व करना चाहते हैं ना सही, तो आपको ने पहले केस में जो फैक्ट्स होंगे उसमें पहले ये डिसाइड करना होगा ये एसोसिएटेड कंपनी है कि नहीं। दो कंपनीज का जिक्र होगा, आपने पहले क्या डिसाइड करना होगा, ये एसोसिएटेड कंपनी है कि नहीं। फिर दूसरे नंबर पे क्या डिसाइड करना होगा, ये इन्वेस्टमेंट है कि नहीं। फिर उसके बाद बतानी होगी कंडीशंस, उसके बाद बतानी होगी कंडीशंस। ठीक है, तो कंडीशन में सबसे पहली चीज जो हमें बता रहा है, कह रहा है भाईजान ये कंडीशंस हैं पब्लिक कंपनी के लिए। किस कंपनी के लिए? पब्लिक कंपनी। यानी मुझे बताइए अगर एक पब्लिक कंपनी ने किसी दूसरी पब्लिक कंपनी में इन्वेस्टमेंट करनी है, ये कंडीशंस अप्लाई करेगी? बिल्कुल करेगी। एक पब्लिक कंपनी ने किसी दूसरी प्राइवेट एसोसिएटेड कंपनी में इन्वेस्टमेंट करनी है, ये कंडीशन पूरी करेगी? बिल्कुल करेगी। यहां पे पब्लिक कंपनी है, इन्वेस्टिंग कंपनी, इन्वेस्टिंग एक होता है इन्वेस्टिंग कंपनी, एक होता है इन्वेस्टी कंपनी। इन्वेस्टिंग कंपनी किसको कहते हैं? जो पैसे दे रही है। इन्वेस्टी कंपनी किसको कहते हैं? जिसमें इन्वेस्टमेंट हो रही है, जो पैसे ले रही है। तो ये वाली कंडीशंस किसके लिए हैं? जब इन्वेस्टिंग कंपनी पब्लिक होगी उसके लिए। अगर इन्वेस्टिंग कंपनी प्राइवेट कंपनी है तो उसके लिए ये कंडीशंस नहीं है। यानी प्राइवेट कंपनी ने अपनी किसी एसोसिएटेड कंपनी में इन्वेस्टमेंट करनी है, उसके लिए कंडीशन जरूरी नहीं है। पब्लिक कंपनी ने किसी एसोसिएटेड कंपनी में इन्वेस्टमेंट करनी है, उसके लिए कंडीशन पूरी करना जरूरी है। अच्छा भाई, कौन सी कंडीशन पूरी करना जरूरी है? ये कंडीशन 1 2 3। पहली कंडीशन, इन्वेस्टमेंट होगी स्पेशल रेजोल्यूशन से।
Three fourth majority of share holder फैसला करेंगे, हाँ हमारे पैसे इसको दे दो, इन्वेस्टमेंट कर दो, तो फिर इन्वेस्टमेंट करनी है, वरना नहीं। क्योंकि देखें ना, आप खुद शेयर होल्डर बन के सोचे, आपके पास पहली ऑप्शन है, आपके पास जितने पैसे जेब में पैसे आप उससे खुद बिजनेस करें। दूसरी ऑप्शन है भाई को बिजनेस करवा दें। चले दोनों अच्छी बातें हैं, लेकिन बेहतर क्या है, वो खुद बिजनेस कर ले, ठीक, बजाय कि किसी रिश्तेदार को पैसे दे। लेकिन अगर किसी रिश्तेदार को पैसे देने आपने नेकी करनी है, बिल्कुल करें, लेकिन majority, three fourth majority of share holder की रजामंदी के बाद क्यों भला पैसा इनका लगा। स्पेशल रेजोल्यूशन पास करेंगे, स्पेशल रेजोल्यूशन में डिटेल लिखी होगी क्लियरली, सिर्फ यह नहीं लिखा होगा कि हम एबीसी कंपनी, सोसाइटी कंपनी इसमें इन्वेस्टमेंट करने जा रहे हैं, नहीं नहीं, टर्म्स एंड कंडीशन लिखी होंगी। टर्म एंड कंडीशन से क्या मुराद है, लिखा होगा नेचर क्या है, यानी इक्विटी में इन्वेस्टमेंट है, डेट में इन्वेस्टमेंट है, या और क्या एग्जांपल थी, चार एग्जांपल थी ना, गारंटी, गारंटी भी थी, और क्या था, एडवांसेस, जो कि नॉर्मल ट्रेड कंडीशन के मुताबिक है, नहीं नहीं नहीं, जो अदर देन नॉर्मल है, नॉर्मल वाले आपको पता है वो इन्वेस्टमेंट में शामिल नहीं होते थे। तो नेचर बताएंगे, यानी डेट में इन्वेस्टमेंट है, इक्विटी इन्वेस्टमेंट है, पीरियड कितने अरसे के लिए इन्वेस्टमेंट की जा रही है, एक साल, पांच साल, दस साल, अमाउंट कितनी अमाउंट की इन्वेस्टमेंट की जा रही है। स्पेशल रेजोल्यूशन पास होगी जिसमें टर्म एंड कंडीशन। अच्छा, अगर ऑलरेडी इन्वेस्टमेंट की हुई है उसमें चेंज करना है, फर्ज कीजिए पांच साल के लिए दिया था, पांच साल पूरे हो गए, उसको रोल ओवर करना है, मजीद पांच साल के लिए बढ़ाना, टर्म्स को चेंज करना है, पहले इनिशियली पांच था, उसको दस साल करना, चेंज के लिए भी स्पेशल रेजोल्यूशन की जरूरत होगी। अगर एग्जिस्टिंग इन्वेस्टमेंट में किसी टर्म्स को चेंज करना है उसके लिए भी। ये तो वो तीन कंडीशंस हैं जो कि हर केस में पूरी करनी है, हर केस में। अब कुछ कंडीशन मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं जो सिर्फ उस वक्त पूरी करनी है इफ अगर लोन हो। लोन, ये इफ जो है ना, इफ लिख लें, कहीं पे लिख लें, if is very important in law, लिखे जरा, लिखे लिखे, if is, word if is very important. कैसे? क्योंकि इफ के बाद आगे बताता है कि ये वाली चीज कुछ सिचुएशन में एप्लीकेबल होगी, ये वाली प्रोविजन कुछ में एप्लीकेबल नहीं होगी, और एग्जाम में यही टेस्टिंग करता है। If public company, तो ये कंडीशन एग्जाम में कहेगा प्राइवेट कंपनी है, बताओ अब क्या करना, ठीक, वो कंटेंट्स में हमने पढ़ा था, if public तो ये एडिशनल कंटेंट है, if listed तो ये एडिशनल कंटेंट, एग्जाम में इसी के ऊपर आएगा। तो इफ के बाद जरा आंखें खोल के दिमाग की बत्ती जला के आपने प्रोविजन को पढ़ना होता है। अगर लोन है तो ये भी कंडीशंस पूरी करने हैं। ये कौन सी कंडीशंस हैं ये याद रखें, अगर लोन, अगर इक्विटी में इन्वेस्टमेंट है फिर इन कंडीशन की जरूरत नहीं है। लोन में इन्वेस्टमेंट है, रिटन एग्रीमेंट होगा। भाई जैसे बैंक से लोन लेने के लिए जाते हैं, रिटन एग्रीमेंट करता है कि नहीं करता, तो आप भी रिटन एग्रीमेंट करें ताकि सनद रहे, वक्त जरूरत काम आवे। रिटन एग्रीमेंट में टर्म्स एंड कंडीशन लिखी होंगी डिटेल से।
यानी लोन की कुछ एडिशनल भी टर्म्स एंड कंडीशन तो हो सकती हैं, वैसे तो टर्म्स एंड कंडीशन यहाँ पे भी हमने लिखी होती है, ठीक है, लेकिन रिटन एग्रीमेंट में इनके अलावा और भी मजीद डिटेल में टर्म्स एंड कंडीशन एग्री होते हैं। जैसे रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट क्या होगा, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट क्या होता है? Interest rate, simply interest rate का उसने एक अच्छा सा नाम इजाद कर लिया ताकि किसी को बुरा ना लगे। Return on investment, rate of interest क्या होगा, गारंटी पे कोई चीज रखनी है कि नहीं रखनी, वो क्या चीज होगी, वापसी कितनी किस्तों में होगी, ठीक है, एक ही दफा पांच साल बाद सारी अमाउंट वापस करेंगे कि हर साल वापस करते रहेंगे, वगैरह वगैरह। यानी जितने भी, अ, टर्म्स एंड कंडीशन है लोन की बोरोइंग की, वो भी लिखी जाएंगी। जो रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट है, जो रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट है, यानी रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट से क्या मुराद थी? Interest rate. Interest rate shall not be less than borrowing cost of investing company. Interest rate shall not be less than, अब ये रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट तो आपको बता दिया, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट का मतलब क्या है? इंटरेस्ट रेट जो उस एसोसिएटेड कंपनी से लेना है। बोरोइंग कॉस्ट क्या है? वो इंटरेस्ट रेट जिस पे इन्वेस्टिंग कंपनी लोन लेती है। नहीं समझ आई? फर्ज कीजिए ए पब्लिक कंपनी है, उसने बी प्राइवेट कंपनी में इन्वेस्टमेंट करनी है, बी प्राइवेट कंपनी उसकी एसोसिएटेड कंपनी है, बताइए कंडीशन अप्लाई होंगी कि नहीं होंगी? ए ने पैसे देने हैं बी को, ए पब्लिक है बी प्राइवेट है, कंडीशन अप्लाई होंगी? यस अप्लाई होगी, क्योंकि इन्वेस्टिंग कंपनी पब्लिक कंपनी है। ए ने फैसल बैंक से रेट ऑफ इंटरेस्ट पे, अ, अ, एक मिलियन का लोन उठाया ten percent rate of interest पे, ए ने फैसल बैंक से उठाया, और फिर उसमें से पांच लाख आधी अमाउंट लोन के तौर पे दे दी बी कंपनी को, किस रेट पे? एट परसेंट पे। क्या दे सकती है? क्यों नहीं दे सकती? अपनी कास्ट उसकी टेन परसेंट है और आगे एट परसेंट दे रही है, इसका मतलब है ए कंपनी के शेयर होल्डर को सीधा सीधा दो परसेंट का लॉस है, धक्का। तो उसने कहा ना भैया, return on investment shall not be less than borrowing cost. Borrowing cost का मतलब वो इंटरेस्ट रेट जिस पे इन्वेस्टिंग कंपनी लोन उठाती है, और रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट से यहां क्या मुराद है? वो इंटरेस्ट रेट जो इन्वेस्टी कंपनी अदा करेगी इन्वेस्टिंग को, ठीक है। तो ये रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट और बोरोइंग कॉस्ट समझ, और ये प्रोविजन समझ ना, लॉजिकल प्रोविजन है, लेस नहीं होना चाहिए उसे। ये ना अपना नुकसान दूसरे का फायदा और अपना नुकसान, ठीक है, अपना भी विन विन सिचुएशन खेलो ना, ला यहाँ पे ये कह रहा है अपना भी फायदा करो दूसरे का भी फायदा करो, या चलो अपना फायदा ना करो सेम रेट पे उसे दे दो, ये तो नहीं अपने शेयर होल्डर का नुकसान और उसके शेयर होल्डर का फायदा। And return on investment shall be recovered on regular basis. इसका क्या मतलब है? इंटरेस्ट रेट रेगुलर बेसिस पर रिकवर करवाना है। अगर, अगर आप बैंक के पास खुदा ना कभी लोन लेने के लिए जाए ना, तो लोन चाहे पांच साल का ले कि सर पांच साल बाद सारे पैसे वापस करेंगे, बैंक इंटरेस्ट हर महीने या हर तीन महीने के बाद रिकवर करवाता है आपसे, जो भी अग्री हुआ है। तो यहां पे कह रहा है इंटरेस्ट रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट, यानी जो इंटरेस्ट होगा ना वो आपने रेगुलरली, रेगुलरली रिकवर करवाना है।
इंटरेस्ट को ओवरड्यू नहीं होने देना। हाँ, एक और अहम चीज बता रहा है, कह रहा है इन्वेस्टमेंट करने से पहले इन्वेस्टिंग कंपनी के डायरेक्टर्स ड्यू डिलीजेंस करेंगे। क्या करेंगे? फिर बताइए क्या करेंगे? ड्यू डिलीजेंस। ड्यू डिलीजेंस क्या होती है भला? ड्यू डिलीजेंस क्या होती है? आगे आने वाले बड़ी ईद, बड़ी ईद के कभी बकरा खरीदने गए और देखते हैं वो उसका मुंह खोल के दांत गिनते हैं, क्या कहते हैं उसको, दोंदा है कि चोगा है, ये कहते हैं। ये चेक करते हैं कि ऐसे ही जाके देखते हैं हाँ भाई बकरा ठीक है जाओ, चेक करते हैं ना। और उसके सींग भी चेक करते हैं, टूटे हुए टूटे सींग वाली कुर्बानी नहीं होती ना, उसके सींग भी चेक करते हैं टूटे हुए कहते हैं। बाकी और उसका पेट पे भी उसके एक दो मार के हाथ देखते हैं, ये तो नहीं पानी पी स्प्राइट पिला पिला के पेट फुलाया हुआ है, चेक करते हैं कि नहीं? इन्वेस्टमेंट करने से पहले देखना चाहिए कि नहीं कि इन्वेस्टमेंट गुड है, ये तो नहीं घर जाके पता चले कि जी उसकी आंख ही फूटी हुई थी और ये तो कुर्बानी पैसे ज़ाया हो गए, रिकवर नहीं हो सकता, कुर्बानी नहीं हो सकती। भाई ये चेकिंग करनी चाहिए कि नहीं? किसी से गाड़ी खरीदें तो गाड़ी को चेक करना चाहिए कि देख लें हाँ अच्छी तरीके से साफ है, चमक रही है तो खरीद लें, सौदा कर लें, ड्राइव करके देखना चाहिए, उसका इंजन किसी से एक्सपर्ट के ले जाके चेक कर ले। ये होती है ड्यू डिलीजेंस। डिलीजेंस का मतलब होता है अक्लमंदी का मुजाहिरा करना, ड्यू का मतलब मुनासिब अक्लमंदी, ठीक है। तो इन्वेस्टिंग कंपनी के डायरेक्टर्स इन्वेस्टमेंट करने से पहले, किसी को पैसे देने से पहले ड्यू डिलीजेंस करेंगे। आप बताइए, आपके से कोई बंदा पैसे आके मांगता उधार दे दे सर पचास हजार दे दें, साल के बाद वापस कर दूंगा, आप पैसे दे देंगे? नहीं देंगे। फर्ज कीजिए आप देना चाहते हैं, आपके पास पैसे एक्स्ट्रा है, आप कहें चलो नेकी कमाते हैं, अच्छा क्या बगैर कोई चेकिंग किए पैसे दे देंगे कि कुछ चेकिंग करेंगे? क्या चेकिंग करेंगे? रहता कहाँ पे है, माली हालात कैसे हैं उसके, चलो अभी टफ कंडीशन में है, क्या बाद में इसको फ्यूचर में कहीं पे इनकम आएगी? जैसे फॉर एग्जांपल सैलरीड पर्सन होते हैं जो, वो हो सकता है किसी, अ, अचानक बड़ा खर्चा आ जाए, उन्होंने तो मंथ टू मंथ प्लान किया था ना, अ, फॉर एग्जांपल, अ, किसी बच्चों में से किसी की शादी करनी है फॉर एग्जांपल, या किसी बच्चे की कॉलेज की फीस अदा करनी है वगैरह वगैरह, तो उस वक्त सैलरी पर्सन को नॉर्मली जरूरत पड़ती है, लेकिन आपको पता होता है यार अगले महीने जब इसकी सैलरी आएगी वापस कर देगा। यह है ड्यू डिलीजेंस, इसको कहते हैं। क्या पहले हिसाब किताब लगाए, यार मैं इसको पैसे दूंगा रिकवर हो भी सकेंगे पैसे कि नहीं, ठीक है, ये किस मकसद के लिए पैसे ले रहा हूँ, मकसद अच्छा है कि नहीं है, ये इस तरह की चीजें चेक, ये होता है ड्यू डिलीजेंस। तो वो कहता है इन्वेस्टिंग कंपनी के डायरेक्टर ड्यू डिलीजेंस करेंगे, सारी तफ्तीश करेंगे, इस कंपनी एसोसिएटेड हमारी कंपनी है, रिश्तेदार है, लेकिन पता तो करे इसको पैसे किस लिए चाहिए, कहाँ लगाएगी, हमें वापस कर पाएगी कि नहीं कर पाएगी, ये किसी ऐसे प्रोजेक्ट में तो पैसे नहीं लगाने लगे जो रिस्की है। फॉर एग्जाम्पल आप उससे पूछे कि जी किधर पैसे लगाए, वो कहे मैं तो इसे बिटकॉइन खरीदूंगी और डबल हो जाए, देखिएगा अगले महीने। आपको पता है टीवी पे एंकर आगे कहते होते हैं हमारे पास एक ऐसी स्कीम है कि पाकिस्तान का कर्जा एक महीने में सारा उतार देंगे, बस हमें वजीर आजम बना दे एक महीने के लिए। क्या उनके पीछे आइडिया क्या होता है, ये बिटकॉइन में इन्वेस्टमेंट करेंगे। तो बताइए क्या आप फिर कहेंगे अच्छा ठीक है लोन दे देंगे, पता चले उधर एक ट्वीट किया किसी बड़े आदमी ने और बिटकॉइन डाउन, सारे पैसे आपको कहाँ मिलने हैं, पैसे नहीं मिलने। तो ये सारी चीजें इन्वेस्टिगेशन करना ये ड्यू डिलीजेंस कहलाता है।
करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए? वादा करें आज भी आइंदा से जब किसी को उधार देंगे, जब किसी के बिजनेस में इन्वेस्टमेंट करेंगे, ड्यू डिलीजेंस करेंगे कि नहीं करेंगे? आपको पता है अभी आजकल नया, नया केस चल रहा है, वो पिंडी वाले कौन सा बी फॉर you business था, है? वो कहते थे हमारे पास आए, हम आपको 20% हर महीने प्रॉफिट देंगे। बैंक साल में नहीं देते, वो महीने में दे रहे थे। लोगों ने पैसे लगाए, 4 महीने बाद अब भाग रहे हो। तो ड्यू डिलीजेंस का कहीं पे भी पैसा लगाने से पहले ड्यू भाई वापस आएगा कि नहीं आएगा, किधर जा रहा है पैसे? सिर्फ, अ, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट देख के फैसले नहीं करने होते। क्या सबक मिला? सिर्फ रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट देख के फैसले नहीं करने, ड्यू डिलीजेंस भी देख होनी चाहिए। भाई कंडीशन समझ आ गई? अच्छा मुझे बताइए कि एक प्राइवेट कंपनी ने किसी पब्लिक कंपनी में इन्वेस्टमेंट करनी है, क्या कंडीशंस फॉलो करेगी? और ये इन्वेस्टमेंट है शेयर्स की शक्ल में, लोन की शक्ल में नहीं है, क्या कंडीशन फॉलो करेगी? हाँ, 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 नहीं, कोई कंडीशन फॉलो करने की जरूरत नहीं। क्यों? प्राइवेट है, पब्लिक इन्वेस्टिंग कंपनी हो फिर फॉलो करनी है। अच्छा अब मुझे बताइए, पब्लिक कंपनी ने किसी दूसरी प्राइवेट कंपनी में इन्वेस्टमेंट करनी है और इन्वेस्टमेंट करनी है लोन की शक्ल में, बताइए ये लेफ्ट वाली कंडीशन लिखेंगे कि राइट वाली? दोनों लिखेंगे। शाबाश, इंशाल्लाह पास, इंशाल्लाह पास। स्टूडेंट कहते हैं नहीं सर आपने तो इधर लोन लिखा हुआ था, हम तो यही कंडीशन लिख के आए हैं। भाई ये एडिशनल कंडीशन है, इफ का लफ्ज, if loan का लफ्ज समझ आ गया, एडिशनल का किसने पढ़ना था मैंने? एडिशनल का मतलब क्या है कि लोन वाली सिचुएशन में ये भी आएंगी और ये भी आएंगे, और अगर इन्वेस्टमेंट की गई है इक्विटी की शक्ल में, शेयर्स में, फिर कौन सी होंगी? सिर्फ यही होंगी। प्रेफरेंस शेयर्स में इन्वेस्टमेंट की गई है, बताइए प्रेफरेंस शेयर में इन्वेस्टमेंट करना इक्विटी इन्वेस्टमेंट है कि लोन है? हाँ इक्विटी है इन्वेस्टमेंट, क्योंकि शेयर किसी भी किस्म के शेयर कैपिटल का हिस्सा होता है, शेयर कैपिटल इक्विटी है, ठीक है। उनकी नेचर मिलते जुलते डिबेंचर की तरह होती है, लोन की तरह होती है, याद है ना फर्क समझाया था भाई, ये समझ आया कंडीशंस भी और एडिशनल कंडीशन भी समझ आ गई, और ये एडिशनल और इफ का मतलब समझ आ गया। चलें भाई अब देखेंगे, चलें टेस्ट वगैरह में देखेंगे समझ आया कि नहीं कुछ। अब चलते हैं नेक्स्ट कंसेप्ट की तरफ। आपकी सारी उम्र की जमा पूंजी है, आपने सारी उम्र बड़ी मेहनत की और पैसे जमा करते रहे करते रहे करते रहे, सारी उम्र के करीब 30-40 साल पैसे जमा किए और आपके पास बिलाहिर 2 लाख रुपए जमा हो गए। अब आपने क्या कहा कि इन 2 लाख से मैं एक बाइक खरीदता हूं, 1 टू 5। अब वो बाइक आपने खरीदी, बताइए आप अपने नाम पे ट्रांसफर करवाएंगे कि हमसाये के नाम पे? अपने ना, क्यों हमसाये के नाम पे करा दे, एक बात है, हमसाया कहता है मेरे नाम पे से ट्रांसफर करते आप घूमते फिरते रहे, मैं आपको कुछ भी नहीं कहूंगा, अपने नाम पे। क्यों? पैसे हमारे यहाँ भाई, हमारे पैसे हमारे नाम पे होगी जी, उसके नाम पे थोड़ी होगी। उसका कुछ पता नहीं, उसके नाम पे हो तो किसी को बेच दे, कुछ पता नहीं है ना। मोटरसाइकिल हमने अपने घर के बाहर खड़ी की है और पता चले वो बाद में किसी को बेच गया। डॉक्यूमेंट्स, लीगल डॉक्यूमेंट्स उसके नाम पे वो सेल परचेज कर सकता है। इसलिए रूल ये है कि किसी भी कंपनी की इन्वेस्टमेंट जो है, किसी भी कंपनी जो इन्वेस्टमेंट करेगी वो इन्वेस्टमेंट अपने नाम से करेगी, अपने नाम पे रखेगी इन्वेस्टमेंट को। ऐसे ही होना चाहिए ना।
लेकिन इसकी कुछ एक्सेप्शंस हैं। और एक्सेप्शन का मतलब क्या है? इन्वेस्टमेंट होगी कंपनी की, पैसे होंगे कंपनी के, लेकिन वो एसेट, वो इन्वेस्टमेंट किसी दूसरे के नाम पे होगी। उसकी तो होगी ना अय्याशी, किसकी, कंपनी की क्या दूसरे बंदे की? नहीं, अय्याशी, अय्याशी नहीं हुई। क्यों नहीं हुई ये मैं अभी बताता हूँ। सबसे पहले तो ये सुनिए, एक्सेप्शंस हैं क्या? एक्सेप्शन है क्या? एक्सेप्शन का मतलब है ऐसे केसेस जिसमें इन्वेस्टमेंट कंपनी ने की, पैसा कंपनी ने लगाया, लेकिन वो है किसी दूसरे के नाम पे। पहला case, investment in another company in the name of nominee director. अच्छा, नॉमिनी डायरेक्टर तो आपको पता है ना क्या होगा? नहीं, भूल गए आप, भूल गए आप, कुछ पता नहीं। नॉमिनी डायरेक्टर पता है कौन होता है? कौन होता है? आ, कोई और, जैसे गवर्नमेंट है या कंपनी, कोई कोई गवर्नमेंट या कंपनी खुद डायरेक्टर बन सकती है, क्योंकि डायरेक्टर बनने के नेचर पर्सन होना जरूरी है। वो किसी और को कहेगी, जब फॉर एग्जाम्पल फेडरल गवर्नमेंट है, उसने कहा सर ये हमारा एम्प्लॉय है, सरकारी नौकर है, इसको हमने डायरेक्टर बनाते हैं आपके कंपनी में। या कोई कंपनी है, उसने कहा जी मैं तो बॉडी कॉर्पोरेट हूँ, डायरेक्टर नहीं बन सकती, आप हमारे इस कंपनी सेक्रेटरी को डायरेक्टर भी बनाएँ। अब वो डायरेक्टर बनने के लिए बंदा खुश खुश गया, उन्होंने कहा सर हमें एतराज तो कोई नहीं, लेकिन लॉ कहता है क्या कि डायरेक्टर बनने के लिए शेयर होल्डर होना जरूरी है, शेयर खरीदे। अब वो डायरेक्टर कहेगा मैं क्यों शेयर खरीदूं, मैं अपनी मर्जी से थोड़ी आ रहा हूं, मैं तो खुद पहले बड़ी टेंशन, मैं पहले कंपनी सेक्रेटरी था, मेरे तो उधर लेट सिटिंग करनी पड़ जाती है मुझे, इस कंपनी में डायरेक्टर हो गया एडिशनल काम करना पड़ेगा, मैं तो पहले से तैयार नहीं हूं, मैं कोई पैसा अपना लगाऊंगा। अब क्या करेगी फिर उसके जो बैक एंड पे कंपनी है ना, वो पैसा लगाएगी। वो उसे कहेगी अच्छा ठीक है, ऐसा करते हैं, हमारे पास है इस दूसरी कंपनी के जिसका डायरेक्टर बनाना है। अब ऊपर वाली कंपनी जो ए है उसने बी कंपनी में अपना डायरेक्टर नॉमिनेट करना है। अब ए कंपनी के पास शेयर्स है 10 लाख बी कंपनी के, वो क्या करेगी, वो बी कंपनी से पूछेगी अच्छा लॉ ये कहता है कि डायरेक्टर के लिए शेयर होल्डर होना जरूरी है, हम ऐसा करते हैं अपने शेयर में से 10,000 इस नॉमिनी डायरेक्टर के नाम पे ट्रांसफर कर देते हैं, और ये नॉमिनी डायरेक्टर फिर लीगल रिक्वायरमेंट पूरी हो गई कि director must be share holder, एक लीगल रिक्वायरमेंट है director must be natural person, एक दूसरी ये भी तो है शेयर होल्डर भी होना चाहिए। तो नेचुरल पर्सन के तौर पे कंबाइन करने के लिए कंपनी नेचुरल पर्सन को लेके आई, फिर उस कंपनी ने उसे शेयर होल्डर भी बनाया। लेकिन याद रखिए ये नॉमिनी डायरेक्टर, आपके सामने अगला सवाल ये आ रहा होगा, इसकी तो अय्याशी लग गई, ये तो शेयर चाहे स्टॉक एक्सचेंज बेच के निकल जाए, नहीं निकल सकता। क्यों नहीं निकल सकता वो बताने की जरूरत नहीं है, हमारे सिलेबस से बाहर बात चली जाएगी। यूं समझ लीजिए कि उन्होंने उसे एक एग्रीमेंट लिखवा लिया होता है पहले अलहदा से कि भाई आप निकल के भागेंगे नहीं, वरना सिक्योरिटी के तौर पर हमारे पास कुछ, कुछ भी अरेंजमेंट हो सकती है, ठीक है। और भी होते हैं बाज़ औक़ात ऐसे भी होता है कि वो जॉइंट शेयर होल्डर के नाम पे ट्रांसफर कर लेते हैं कि कंपनी भी शेयर होल्डर है और नॉमिनी जॉइंट प्रॉपर्टी का केस ये होता है किसी भी जॉइंट प्रॉपर्टी जब तक दोनों साइन नहीं करेंगे ना ट्रांजैक्शन नहीं होती। तो अगर नॉमिनी डायरेक्टर बेचना भी चाहे नहीं बेच, क्यों आप किसी अपने भाई के साथ जॉइंट अकाउंट खुलवाएं बैंक में, जब तक चेक के ऊपर दोनों के साइन नहीं होंगे ना पेमेंट नहीं होगी। तो कंफर्म हो जाता है कि एक बंदा दूसरे को पार्टनरशिप में नॉर्मली इस तरह होता है, क्योंकि पार्टनर को खतरा होता है दूसरा पार्टनर निकल ही ना जाए, तो वो जॉइंट सिग्नेटरी बना लेते हैं। बहरहाल तो यहाँ पे ये समझ आ गई कि नॉमिनी डायरेक्टर को क्यों ट्रांसफर किया जाता है, नॉमिनी डायरेक्टर के नाम पे क्यों शेयर ट्रांसफर किए जाते हैं। आगे चलें, अच्छा मुझे बताइए, मैंने आपको शायद, अ, हमारे कंपनी लॉ के स्टार्ट में एक एग्जांपल बताई थी पीटीसीएल और यूफोन वाली, तो उसमें बताया मैं क्या कहा था, होल्डिंग कंपनी कौन है, पीटीसीएल, और सब्सिडरी यूफोन है। और मैं बताया था पीटीसीएल यूफोन के 100% शेयर है पीटीसीएल के पास, ये बताया था आपको, तो आप इसमें हैरान नहीं हुए? क्यों भला? यूफोन के 100% शेयर किसके पास है? तो बताइए यूफोन जो है ये कितने मेंबर हुए इसके? एक, एक ही मेंबर हुआ ना। हालांकि यूफोन पब्लिक कंपनी कम से कम 3 होने चाहिए, या अगर फर्ज कीजिए कोई प्राइवेट कंपनी का केस भी हो तो कम से कम 2 होने चाहिए, तो लीगल रिक्वायरमेंट की वायलेशन होगी कि नहीं होगी? बताइए, होगी कि नहीं होगी? तो अब क्या कर रहे हैं इस मकसद के लिए फिर पीटीसीएल जैसी कंपनीज क्या करती हैं भला, जो उनकी सब्सिडरी में शेयर्स होते हैं ना, उनमें से कुछ शेयर को एक एक दो दो चार चार आठ आठ दस दस जितने भी मिनिमम पॉसिबल है किसी दूसरे के नाम पे ट्रांसफर कर देते हैं। किस लिए भला? ताकि number of shares holder legal requirement के साथ अचीव हो जाए। ये पॉसिबल है। लेकिन आगे फिर सुन लें, यहां पे भी आपके सामने वही आएगा। अच्छा, इसका मतलब वो बंदा जब चाहे शेयर बेच के भाग सकता है, नहीं भागता, नहीं भागता, ठीक है। उन्होंने कुछ ना कुछ अरेंजमेंट लाने रखी हुई है, वो हमारे सिलेबस में नहीं है, वो सेक्रेटेरियल प्रैक्टिसेस कहलाती हैं, इसलिए आपने उस तरफ नहीं सोचना। तो दूसरा केस क्या है कि अगर कोई कंपनी किसी सब्सिडरी कंपनी में इन्वेस्टमेंट रख-, करती है जो कि 100% हो, अगर हो तो, तो मिनिमम नंबर ऑफ मेंबर्स वाली रिक्वायरमेंट को, मिनिमम नंबर ऑफ मेंबर्स वाली, minimum number of members requirement, इसको पूरा करने के लिए वो अपने कुछ शेयर्स किसी दूसरे के नाम पे ट्रांसफर कर सकते हैं। जरूरी होगा ना, वरना तो मिनिमम नंबर नहीं होगी। आगे चलता है, investment in the name of CDC. CDC बनता है सेंट्रल डिपॉजिटरी कंपनी, बहुत अच्छी ऑर्गेनाइजेशन है सीडीसी। आपको पता है, अ, ऑनलाइन बैंकिंग, ऑनलाइन क्लासेस तो यार अभी आपका वास्ता पड़ा होगा ना, लेकिन ऑनलाइन बैंकिंग भी हुआ करते थे। हैं? ऑनलाइन बैंकिंग अच्छी, अच्छी चीज है कि बुरी चीज है? अच्छी चीज है। अच्छा, और ऑनलाइन क्लासेस ये बुरी चीज है। <laughs> ये अपने अपने तजर्बे पे डिपेंड करता है, अपनी अपनी स्किल पे डिपेंड करता है। अहम चीज जिंदगी में ये नहीं होती आपके पास क्या रिसोर्सेज है, अहम चीज ये होती है आप उनको इस्तेमाल कैसे करते हैं। छुरी अच्छी चीज है कि बुरी चीज है? बुरी अच्छी चीज है। गोश्त कैसे कटेगा, सब्जी कैसे कटेगी, खाओगे कैसे? हाँ? अच्छा इस्तेमाल करें तो अच्छी चीज, और सही इस्तेमाल ना करें तो बुरी चीज। आप अगर असाइनमेंट ना करें और आपके गले पे छुरी रख दूं मैं, फिर, फिर बुरी चीज हो जाएगी। तो ऑनलाइन बैंकिंग पहले क्या होता था, आपने अगर किसी बंदे को पेमेंट करनी होती थी, बैंक जाते थे, पैसे निकलवाते थे, उस बंदे के पास जाके पैसे देते थे, वो बंदा अपने बैंक में जाके जमा करवाता था। ऐसे ही है। अब क्या होता है, आप अगले बंदे से अपना अकाउंट, उसका अकाउंट मांगते हैं, अपने अकाउंट लॉग इन करके डायरेक्ट उसके अकाउंट में पैसे चले जाते हैं।
शेयर में भी पहले इसी तरह हुआ था, हुआ करता था। अगर किसी कंपनी के, अ, मैंने किसी को शेयर बेचने हैं ना, तो कंपनी मुझे शेयर इशू करती थी, मैं शेयर उसको ट्रांसफर करता था, वो फिर कंपनी में जाके अपने नाम पे ट्रांसफर करवाता था। इसमें काफी टाइम लग जाया करता था। फिर रेगुलेटर्स ने एक सिस्टम निकाला, सीडीसी सेंट्रल डिपॉजिटरी कंपनी। उन्होंने कहा आप अपने शेयर सीडीसी में रखवा दें। अपने शेयर क्या करें, सीडीसी यूं समझिए कि शेयर्स का बैंक है। ये स्टॉक एक्सचेंज में एक ही कंपनी है, एक ही कंपनी, इसमें सारी जो कंपनीज होती हैं उनके शेयर इनके पास है, और, अ, डिफरेंट ब्रोकर्स ने, शेयर होल्डर ने इनके पास आके अपने अकाउंट जमा करवाए होते हैं। जैसे मैं जाऊंगा सीडीसी के पास, मैं कहूंगा मेरे पास ये तीन कंपनी के शेयर हैं, इसे अपने पास रखें। सीडीसी कहेगी अच्छा मैं क्या कहूं, मैं कहूंगा आपके पास एक दूसरा इन्वेस्टर भी है, उसका भी अकाउंट मेंटेन हो रहा है ना, मैंने जब उसको शेयर बेचूंगा ना तो मैं आपको फोन करूंगा, आपने मेरे अकाउंट से शेयर निकाल के उसके अकाउंट में डाल देना है। वो शेयर ट्रांसफर का वो काम जो पहले तीन तीन चार चार हफ्ते ले जाता था, अब तीन चार मिनट में हो जाता, एक दिन में हो जाता, एक दिन में हो जाता है वो काम। तो सीडीसी बेसिकली ये ऐसे ही है जैसे पैसे हमारे होते हैं लेकिन हम बैंक में रखवाते हैं। क्या बैंक में रखवाने से वो पैसे बैंक के हो गए? क्यों? क्योंकि बैंक ने अमानतन पैसे रखे हैं अपने पास, वो नहीं हुए। हम बैंक में क्यों रखवाते हैं? सिक्योरिटी के लिए, पेमेंट्स में आसानी के लिए। उसी तरह सीडीसी शेयर्स का बैंक है, इसमें भी शेयर होल्डर अपने शेयर रखवा लेते हैं। जब शेयर इसके पास रखवा दें, इसके नाम पर रजिस्टर करवा लेते हैं, तो क्या वो इसके हो जाते हैं? नहीं, ये जमानत के तौर पर रखे हुए हैं। मकसद रखवाने का क्या होता है, ताकि आइंदा जब कभी हम फोन, शेयर को बेचे, इसको फोन करके कहें तो ये एक शेयर होल्डर के अकाउंट से शेयर निकाल के दूसरे के अकाउंट में डाल दें। इससे शेयर की सेल परचेज इंतहाई आसान और क्विक हो जाती है सीडीसी से। ठीक है, तो अगर हमने शेयर्स खरीदे कंपनी ने लेकिन अपने पास नहीं रखे, सीडीसी में रख दिए, तो बिल्कुल वो सीडीसी के नाम पे रखे जा सकते हैं। प्रैक्टिकली लोग क्या करते हैं, अगर आपने किसी कंपनी के शेयर्स खरीदे, आपका इरादा हो ना लॉन्ग टर्म यानी साल साल तक रखने हैं, तो आप शेयर फिजिकल फॉर्म में अपने पास घर ले जाकर रख देते हैं। लेकिन अगर आपका इरादा हो ना कि जैसे ही शेयर प्राइस बढ़ी इसको बेच देंगे, तो फिर सीडीसी की शक्ल में, सीडीसी में रजिस्टर करवा लेते हैं। तो ये सीडीसी समझ लगे क्या है? तो अगर किसी कंपनी ने इन्वेस्टमेंट की और अपने नाम पे नहीं सीडीसी के नाम पे रजिस्टर करवा दिया, क्यों? ताकि बाद में ट्रांसफर करना आसान हो, तो उसकी लॉ ने इजाजत दी है। ये कंपनी भी कर सकते हैं, इवन इंडिविजुअल भी कर सकते हैं, लेकिन हम चूंकि कंपनी का पढ़ रहे हैं इसलिए कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से कंसेप्ट पढ़ेंगे। याद रखें इसमें सीडीसी का रोल ट्रस्टी के तौर पे होता है, अमानतदार के तौर पे, वो इसका बेनिफिशियल ओनर नहीं बनता। यानी सीडीसी अगर चाहे, अब आपके जहन में फिर वही सवाल आएगा कि अगर सीडीसी के नाम पे हमने अपने शेयर सीडी के साथ, तो सीडीसी तो बेच के भाग जाए, वो नहीं भागता, उसके ऊपर रेगुलेटर बैठे हैं। तो ये तीन एक्सेप्शन समझ आ गए। ये तीन एक्सेप्शन हमने क्या पढ़ी कि इन्वेस्टमेंट कंपनी की नाम किसी और के। क्या कंपनी को ऐसी इन्वेस्टमेंट का रिकॉर्ड रखना चाहिए कहीं पे ताकि भूल ही ना जाए कि हमने किसी को शेयर्स भी दाम पे ट्रांसफर, भूल ना जाए, रिकॉर्ड रखना चाहिए। बिल्कुल, कंपनी एक रजिस्टर रखती है, उसका नाम है register of investment not in name of company. नाम से जाहिर है रजिस्टर में क्या लिखा होगा, नाम से पता चल रहा है कि नहीं क्या लिखा होगा उस रजिस्टर के अंदर। ऐसी सारी इन्वेस्टमेंट जो किसी और के नाम पे है, वो चाहे पहले वाला केस है, चाहे दूसरे वाला, चाहे तीसरे वाला, लिखा होगा। रजिस्टर में क्या क्या डिटेल लिखनी है, नेचर, इन्वेस्टमेंट कौन सी है, value, other particulars to identify such investment, जैसे कितने शेयर थे, किस कंपनी में थे, किस बंदे के नाम पे ट्रांसफर किए, पर्पस क्या था, ये वाला पर्पस था, ये वाला पर्पस था, ये वाला पर्पस था, क्या पर्पस डायरेक्टर नॉमिनेट करना था, क्या purpose minimum number of member को इंश्योर करना था, क्या purpose easy transfer of securities था, जो भी पर्पस था लिख देते हैं ताकि आइडेंटिफिकेशन में प्रॉब्लम, अ, ना हो, आसानी से आइडेंटिफिकेशन हो सके। तो कंपनी ने जब कभी इन्वेस्टमेंट करनी है किसी और के नाम से तो एक रजिस्टर मेंटेन करना है जिसमें ये सारी इंफॉर्मेशन लिखी होगी। फिर क्या इस रजिस्टर को कोई इंस्पेक्ट करना चाहे कर सकता है? मेंबर भी कर सकते हैं, नॉन मेंबर भी कर सकते हैं। फर्क क्या है? नॉन मेंबर्स इंस्पेक्ट करना चाहते हैं तो फीस देंगे पैसे, मेंबर इंस्पेक्ट करना चाहते हैं तो विदाउट फीस देंगे। हाँ, लेकिन अगर मेंबर्स ये चाहते हैं कि इंस्पेक्ट के साथ कॉपी भी हमें मिल जाए तो कॉपी भी उसको दी जा सकती है। रिक्वेस्ट करें, फीस जमा करवाएं, फोटोकॉपी की फीस लगेगी ना, रिक्वेस्ट करें, फीस जमा करवाएं, उसके सात दिन के अंदर अंदर उनको कॉपी मिल जाएगी। अच्छा, मुझे याद है कोई और कॉपी भी हमने पढ़ी थी, मिनट्स किसके, बोर्ड मीटिंग। हाँ, मेंबर जो है फीस जमा करवा के बोर्ड मीटिंग के मिनट्स ले सकते हैं, नहीं ले सकते। हाँ शाबाश, बोर्ड मीटिंग के मिनट्स कॉन्फिडेंशियल होते हैं, मेंबर्स को नहीं दिए जाते। मेंबर्स जनरल मीटिंग के मिनट्स ले सकते हैं, फीस देनी पड़ती है, कॉपी लेने के लिए फीस देनी पड़ती है, इंस्पेक्शन करने के लिए नहीं। अच्छा बताइए, कंपनी अगर चाहे, क्या वहां पे ये कंसेप्ट पड़ा था, कंपनी चाहे तो रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन इंपोज कर सकती है कि भाईजान दो घंटे के लिए जिसने मिनट्स देखने हैं दस से बारह बजे तक के दरमियान में टाइम है, और मिनट्स पढ़ते हुए आपने चाय नहीं पीनी, हाँ, दायरा बन जाता है। तो कंपनी उसी तरह की रिस्ट्रिक्शंस लगा सकती है इस रजिस्टर के इंस्पेक्ट करने पे भी। और अगर कंपनी रिफ्यूज करती है इंस्पेक्शन को तो इफेक्टिव रजिस्ट्रार के पास जाके रिक्वेस्ट कर सकता है, रजिस्ट्रार फिर ऑर्डर करेगा कि इसको इंस्पेक्शन करवाई जाए अगर कंपनी इस रजिस्टर की इंस्पेक्शन को रिफ्यूज करे। ये था हमारा कंसेप्ट। आज के लेक्चर में हमने दो कंसेप्ट स्टडी किए, एक condition for investment in associated company और दूसरा investment not in name of company. इनमें से जो ज्यादा है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से वो कंडीशन वाला है, कंडीशन फॉर इन्वेस्टमेंट एग्जाम में फ्रीक्वेंटली टच करता है, तो उसको आपने अच्छे तरीके से याद करना है, इसके क्वेश्चंस भी अटेम्प्ट करने हैं। और इसके साथ ही हमारा, अ, कंपनी लॉ का चैप्टर भी कंप्लीट होता है और कंपनी लॉ का पोर्शन भी हमारा कंप्लीट हो गया, यानी तकरीबन फिफ्टी मार्क्स हमने पेपर कवर कर लिया। लेकिन याद रखिए यहाँ पे अब अगले कुछ दो तीन चार दिन का ब्रेक होगा। ब्रेक का ये मतलब नहीं है कि छुट्टियां हैं, नहीं नहीं, ब्रेक का ये मतलब नहीं है कि आपके साथ कोई लेक्चर भी शेयर नहीं किया जाएगा, नहीं नहीं, ब्रेक का ये मतलब है कि हम मर्केंटाइल लॉ तीन चार लेक्चर्स के बाद शुरू करेंगे। अगले तीन चार दिनों में हम कंपनी लॉ की कुछ चीजें शेयर करेंगे, जैसे कुछ पास्ट प्रैक्टिस क्वेश्चंस की डिस्कशन पेंडिंग है, आपको याद है ए वाले जो लेक्चर्स थे, मैं आपके साथ वो शेयर करूंगा, क्योंकि मैं चाह रहा हूं कि अब कंपनी लॉ की पेंडिंग चीजें जितनी भी हैं, अगर कोई हैं जो जाहिर है, उनको हम पहले क्लियर करें इन तीन चार दिनों में, फिर आगे मर्केंटाइल लॉ की तरफ चलें। ये ना हो कि एक तरफ आप मर्केंटाइल लॉ में फंसे हो और दूसरी तरफ कंपनी लॉ के कंसेप्ट कर रहे हो, ऐसा नहीं। कंपनी लॉ कर रहे हैं तो इसकी सारी चीजें क्लियर हो, फिर मर्केंटाइल लॉ की तरफ चलें, ठीक है। इसमें हमारे माइंड मैप पेंडिंग है, इसमें, अ, जो लेक्चर्स की डिस्कशन है ये पेंडिंग है। तो ये दो मेजर जो, अ, काम है इन तीन चार दिनों में ये कंप्लीट करके फिर इसके बाद हम आगे चलेंगे। मीनवाइल डेली बेसिस के ऊपर याद रखें, डेली बेसिस के ऊपर आपके लेक्चर भी अपलोड होते रहेंगे, लेकिन उनमें प्रैक्टिस क्वेश्चंस की डिस्कशन होगी, ठीक है, उनमें एमसीक्यूज की डिस्कशन होगी, उनमें फ्रेश कंसेप्ट नहीं होगा, लेकिन एग्जिस्टिंग जो हमने पढ़े हैं उनके केस स्टडीज वगैरह, उससे आपको केस स्टडी पे ग्रिप हासिल करने में भी हेल्प होगी और, अ, उन लेक्चर से, अ, आपकी ग्रिप स्ट्रांग होगी, क्योंकि मर्केंटाइल लॉ में कंपनी लॉ की निस्बत मर्केंटाइल लॉ में केस स्टडी ज्यादा है, ठीक है, कंपनी लॉ की निस्बत मर्केंटाइल लॉ में केस स्टडी ज्यादा होती है, इसीलिए यहाँ पे अगर हमें, अ, जो ग्रिप स्ट्रांग होगी हमारी केस स्टडीज के ऊपर तो मर्केंटाइल लॉ में आसानी होगी, वरना मर्केंटाइल लॉ में फिर हम फंसते रहेंगे डिफरेंट चैप्टर्स में। कुछ चैप्टर्स में हम आसानी से केस स्टडी कर लेंगे, कुछ जरा जो लेंथी मुश्किल चैप्टर्स होंगे उनमें फिर हो सकता है हम फंसे। तो इसलिए बेहतर यह है कि अपनी केस स्टडीज की ग्रिप या मर्केंट कंपनी लॉ में स्ट्रॉन्ग करके जाए, और इस पर्पज के लिए मैंने अगले तीन से चार दिन रखे हुए हैं, ठीक है। तो ये ना समझिएगा ये तीन से चार दिन वेस्टेज है, नहीं, इनमें ही आपकी ग्रिप पास पेपर, उसमें हर तरह के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, सिर्फ केस स्टडी नहीं बल्कि जो दूसरे क्वेश्चन हैं हमारे रिप्रोडक्शन के उनको भी डिस्कस करेंगे, एमसीक्यूज को भी डिस्कस करेंगे। तो यूं समझ लीजिए ये हमारे अगले से तीन चार दिन में रिवीजन सेशन स्टार्ट होगा। क्या होगा? रिवीजन सेशन, हम रिवीजन करेंगे और इस रिवीजन में हम फोकस करेंगे प्रैक्टिस ऑफ पास्ट पेपर, क्योंकि जाहिर है जिस भी क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे उसका रिलेटेड कंसेप्ट भी तो उसमें डिस्कस होगा ही ना। तो आपकी ये आपने ये कहना है कि अगले चार दिन हमने तीन से चार दिन रिवीजन के लिए रखे हैं कंपनी लॉ की, ताकि साथ ही रिवीजन हो जाए हमारी और रिवीजन करने के बाद फिर हम आगे जाएं। तो ये है हमारा आज का, अ, लेक्चर। आपके लिए रिकमेंडेशन ये है कि अगर आपका कोई, अ, अ, इन तीन चार दिनों में प्रीवियस कंसेप्ट पेंडिंग है उसको कवर कर लें, ताकि आप डिस्कशन में पार्टिसिपेट कर सकें और केस स्टडी में आपको हेल्प मिल सके। आज का लेक्चर यहाँ पे खत्म करते हैं। अल्लाह हाफिज़।